वेल दोस्तों, सो लास्ट सेशन में हमने ये देखा था कि okay supply with consideration and supply without consideration, ठीक है, आपको याद आ रहा है। तो चलिए यहाँ पे आ, यहाँ मैं थोड़ा आप सबको समझाना चाहूँगा कि जहाँ तक है, हाँ यहाँ देखिएगा, ओके चलो फटाफट एक काम करो, यहाँ जो है एक रफ में पहले डिज़ाइन बना लो, मैपिंग बना लो, तो क्लास में आगे बढ़ना आसान होगा। चलो तो रफ बुक में एक बार फिर से ऐसी रफ बुक बनाओ कि बार बार मैं आपसे चार्ट बनवाऊँ रफ में, रफ में। तो चलिए मेरे साथ शुरू हो जाओ। रफ में सेक्शन सेवन, सेक्शन सेवन में दो पार्ट हो गया शुरू, seven one seven two, then seven one includes I लिखो, सेवन टू एक्सक्लूड्स, सप्लाई से कुछ चीज़ें एक्सक्लूड की जाती है, ई लिखो। इंक्लूड में आगे सभी यहाँ पे इंक्लूड में दो पार्ट करो, चलो do it fast, consideration without consideration, rough में बना रहे हो आप सभी, कंसिडरेशन विदाउट कंसिडरेशन, कंसिडरेशन में विदाउट कंसिडरेशन में seven one C, okay seven one C जो अभी हम देख रहे हैं, जिसमें शेड्यूल वन और कंसिडरेशन में दो पार्ट, चलो फटाफट दो पार्ट कौन से, seven one A seven one B, और सेवन वन ए ए हम नीचे लिखेंगे, सेवन वन ए हम नीचे लिखेंगे, ठीक है। तो सेवन वन ए जो है यहाँ पे इसके चार पार्ट्स बना लो, चलो ओके। क्या बेसिक फंडामेंटल्स क्या है सप्लाई के? सेल ट्रांसफर बार्टर, मतलब ऑल फॉर्म होने चाहिए, मेड और agreed to be made for consideration in the course of business होना चाहिए। बिजनेस की डेफिनेशन का होमवर्क आपने कर लिया होगा। <clears throat> आपको सिंपल ये में कहा था जनरल और स्पेशल, इधर फोर इधर फाइव, ऐसी टोटल नाइन एक्टिविटीज बिजनेस के डेफिनेशन में आती है, और आपने लिख के देख लिया होगा तो डेफिनेटली आपको इसका फायदा होगा। उसके बाद में seven one B importation of services, importation of services में हमने देखा था for consideration whether or not for business, वो whether or not for business है क्या नहीं है। और शेड्यूल वन, शेड्यूल वन में हमने पैरा वन देख लिया, पैरा वन देखा permanent transfer of business asset on which ITC is taken, और हम पैरा टू पे है ओके सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज, सर्विसेज बिटवीन रिलेटेड या डिस्टिंक्ट पर्सन। अभी पैरा टू हम डिस्कस कर रहे हैं। आई बात समझ में आपके? तो चलिए ये रफ में हो गया। अब मुझे आप ऑनेस्टली बताइए, ये जो हम रफ प्रैक्टिस करते हैं, क्या हमारे कॉन्सेप्ट से कनेक्शन लगते हैं, जुड़ते हैं? ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कनेक्शन लगते हैं तो सी टाइप करो। ओके, ये प्रैक्टिस डेली जितना करोगे, लिखना कुछ भी नहीं, आपको सिर्फ कनेक्शन जोड़ना है। अगर ऑनेस्टली आपको ये अच्छा लगता होगा तो ये सिर्फ मेरे सब्जेक्ट में नहीं, सारे सब्जेक्ट में ओके फॉलो करो और फटाफट सी सी टाइप करो, जिससे आप बार बार सब्जेक्ट से जुड़ते हो, कॉन्सेप्ट से जुड़ते हो। और जिस दिन आप पूरा ऐसा पैराग्राफ बनाना सीख जाओगे, ओके, सिर्फ सेक्शन सेवन नहीं, नाइन से सेक्शन सेवन, ओके नाइन से सेक्शन सेवन, फिर सेक्शन सेवन से आगे और बहुत सारी चीज़ें जैसे कंसिडरेशन का चार्ट यहाँ अटैच कर लिया, बिजनेस का चार्ट यहाँ अटैच कर लिया, ओके, उसके बाद में शेड्यूल वन का चार्ट यहाँ अटैच कर लिया। जितना आप यहाँ पे कनेक्ट होते जाओगे उतना कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आती जाएगी। जितनी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आपका है उतना एग्जाम के लिए करेज आएगा। ओके, ध्यान से सुनना, जितना कॉन्सेप्ट क्लैरिटी, जितना आपको याद आ रहा है उतना एग्जाम के लिए करेज आएगा, और जितना ज़्यादा एग्जाम के लिए करेज आएगा उतना आपके पास होने के चांसेस बढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए ये हमने देखा रिगार्डिंग टू सेक्शन सेवन। <clears throat> चलो ओके, तो हम आ, यहाँ पे सेक्शन सेवन वन सी में थे। ओके, और section seven one C activity without consideration में थे, डीम सप्लाई में। उसमें शेड्यूल वन, शेड्यूल वन में अगर आपको याद होगा तो परमानेंट ट्रांसफर <coughs> परमानेंट ट्रांसफर और disposal of business asset on which ITC has been taken. तो हमने फटाफट पॉइंट्स यहाँ क्या देखे थे कि पैरा वन, ओके, पैरा वन की अगर हम बात करें तो पैरा वन में हमने ये देखा था कि अगर कोई बिजनेस असेट होगी, वो कैपिटल असेट हो, स्टॉक हो, करंट असेट हो, उससे कोई लेना देना नहीं। अगर आपने आईटीसी दिया होगा और किसी को भी फ्री दिया होगा, घर पे लेके गए होगे, इन शॉर्ट आपके बिजनेस से बाहर निकल गया, एक साल बाद निकला, दो साल बाद निकला, इवन पाँच साल बाद भी निकला, तो वो सप्लाई माना जाएगा और उसका वैल्यूएशन रूल थर्टी में होगा और जो भी वैल्यू आएगी उस पर जीएसटी आपको देना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने आईटीसी नहीं लिया है और बिना आईटीसी लिया हुआ असेट अगर आपने फ्री दिया तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हम ये डिस्कस कर रहे थे पैरा टू। ओके, पैरा टू जो है बेटा यहाँ पे, हाँ, सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ बिटवीन रिलेटेड पर्सन और distinct person as specified under section 25 when made और when made in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। तो ये रिलेटेड पर्सन या डिस्टिंक्ट पर्सन, रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन अगर आपको याद होगी तो रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन हमने क्या देखी थी? रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन हमने ये देखी थी कि यहाँ पे as per explanation to section 15, okay, common directors और ऑफिसर्स हो गए रिलेटेड माने जाएँगे। Okay, legally recognise as a partners हो गए तो पार्टनर्स रिलेटेड माने जाएँगे। ओके, पार्टनर्स रिलेटेड माने जाएँगे। ओके, कोई पार्टनरशिप फर्म है, ओके, दो कंपनी मिलके कोई पार्टनरशिप में जेवी चला रही है तो दो कंपनी रिलेटेड मानी जाएगी। अगर आपकी पार्टनरशिप फर्म एलएलपी है तो पार्टनर्स एकमेक के साथ अगर ट्रांजेक्शन कहते हैं तो वो रिलेटेड पार्टी माने जाएँगे। एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय, वेरी इंपॉर्टेंट, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय भी रिलेटेड माने जाएँगे। कोई third person more than 25% से बोथ ऑफ देम में होल्ड करता है तो रिलेटेड माने जाएँगे। वन कंट्रोल्स द अनदर तो रिलेटेड माने जाएँगे। ओके, उसके बाद में holding subsidiary, one control the another, together they controlling third person, member of same family और सोल एजेंट डिस्ट्रीब्यूटर कंसेशनर हो गए तो जीएसटी में जस्ट सोल एजेंट या डिस्ट्रीब्यूटर होने से आप रिलेटेड माने जाओगे। उसके बाद में फैमिली की डेफिनेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फैमिली की डेफिनेशन में क्या है कि स्पाउस और चिल्ड्रन ये ऑलवेज फैमिली का पार्ट रिलेटेड माना जाएगा। इसलिए अगर in the course of business, <coughs> मेरी बात ध्यान सुनना, <clears throat> हाँ, in the course of business अगर आपने स्पाउस को, चिल्ड्रन को कोई भी सप्लाई किया गुड्स का या सर्विस का, फ्री सप्लाई किया होगा तो जीएसटी आएगा। लेकिन पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, ब्रदर और सिस्टर, अगर ये सप्लायर के पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स हो गए, ब्रदर सिस्टर हो गए, ओके, तो वो रिलेटेड तभी माने जाएँगे जब वो डिपेंडेंट हो गए। <coughs> ओके, वो रिलेटेड माने जाएँगे। नाउ ये जो था हमने रिलेटेड कॉन्सेप्ट देखा। उसके बाद में <clears throat> यहाँ पे आ, हाँ नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे आते हैं। चलो ये यहाँ तक का डिस्कशन हमने किया था। चलिए बेटा, तो अब आगे का डिस्कशन हम कंटिन्यू करेंगे और आगे के डिस्कशन में हम जो है यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे, distinct person. Distinct person under section 25, ये प्रोविजन। ओके, यहाँ पे डिटेल में तो हम <clears throat> रजिस्ट्रेशन चैप्टर में पढ़ेंगे, उसका बेयर टेक्स्ट हर वर्ड को तो हम रजिस्ट्रेशन चैप्टर में पढ़ेंगे, पर यहाँ पे मैं ये कॉन्सेप्ट अच्छे से आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा सो दैट रजिस्ट्रेशन चैप्टर में आपको आसानी हो समझने के लिए। ठीक है, मेरे साथ पहले आप पढ़ोगे स्टेप नंबर वन, मेरे साथ आप पढ़ोगे, फिर हम इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे, फिर मैं इसका बैकग्राउंड आपको बताऊँगा और फिर पैरा टू डिस्टिंक्ट पर्सन को कैसे अफेक्ट करता है उसकी बात करेंगे। अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, ये जीएसटी का बताओ तो सोल है, distinct person under section 25। Before we go through statutory provision, distinct person, let us first have an overview of registration provisions. State-wise registration under GST. Under GST law, supplier must obtain registration separately for each state or union territory where they make the taxable supplies if their aggregate turnover exceeds the prescribed threshold. ये पैरा बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपको पता भी होगा कि जीएसटी में रजिस्ट्रेशन स्टेट वाइज है, क्योंकि जीएसटी डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है और डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स होने की वजह से आपको हर स्टेट में रजिस्ट्रेशन आप सेपरेट लेने पड़ते हैं अंडर सेम पैन। पैन आपका पूरे इंडिया का एक ही है, नाम ही है परमानेंट अकाउंट नंबर। तो जब आप इनकम टैक्स का पैन लेते हो तो वो आपका एक ही होता है, पूरे इंडिया का एक ही होता है। लेकिन मैं आपको ये बता दूँ कि जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर आपको स्टेट वाइज कंपलसरीली सेपरेट लेने पड़ते हैं। ओके, तो देखो registration is not required for state where only taxable और एग्जाम सप्लाईज आर मेड, ये भी पॉइंट बताऊँगा। तो एक इंपॉर्टेंट बात, जब मैं रजिस्ट्रेशन चैप्टर पढ़ाऊँगा, रजिस्ट्रेशन चैप्टर में सेक्शन 22 और 23 पढ़ाऊँगा। रजिस्ट्रेशन आपको वो स्टेट में लेना जरूरी है जहाँ आपका प्लेस ऑफ बिजनेस है। आई रिपीट द वर्ड, जहाँ आपका प्लेस ऑफ बिजनेस है और वो प्लेस ऑफ बिजनेस जो है जहाँ से आप टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो वहाँ रजिस्ट्रेशन स्टेट वाइज कंपलसरी है। लेट्स टेक एग्जांपल वी स्मार्ट की, यहाँ पे 28 ब्रांचेस है सारे स्टेट में।
चलो तीन स्टेट भी ले लेते हैं, दिल्ली, पुडुचेरी, जम्मू एंड कश्मीर, वहाँ पे भी मेरी ब्रांचेस है। साथ साथ में यहाँ पे यूनियन टेरिटरी में भी मेरी ब्रांचेस है, मतलब 28 प्लस 3 प्लस 5 यानी 31 प्लस 5 यानी 36 ब्रांचेस है। तो वी स्मार्ट का रजिस्ट्रेशन जो है स्टेट वाइज होगा और मुझे 36 जीएसटी के रजिस्ट्रेशन लेने पड़ेंगे अगर मैं ये 36 ब्रांचेस से यहाँ पे टैक्सेबल सप्लाई कर रहा हूँ, और मुझे रजिस्ट्रेशन हर स्टेट में सेपरेटली लेने पड़ेंगे, ये कंपलसरी है। ओके, यहाँ पे सेक्शन 25 कंपलसरी करता है कि स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है। पॉइंट नंबर 2, रजिस्ट्रेशन मेरे पैन पे ही आएगा, इसलिए अगर आपको जीएसटी का नॉलेज होगा और आपने डमी आर्टिकलशिप नहीं की होगी तो आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन पढ़ना तो आता होगा। ओके, पहले दो डिजिट्स होते हैं आपका स्टेट कोड, फिर होता है आपका पैन, उसके बाद में entity code and checksum number होते हैं। तो पैन फिक्स होता है, सिर्फ स्टेट कोड्स पहले दो डिजिट बदलते हैं, पर मुझे इतने सारे रजिस्ट्रेशन संभालने पड़ेंगे, पर रजिस्ट्रेशन स्टेट वाइज कंपलसरी है। उसके बाद में जहां तक देखा जाए, हाँ ये पॉइंट सेक्शन 23 में, अगर आपको ये सेक्शन जानना होगा तो ये पॉइंट मैं सेक्शन 23 में लूंगा, अभी कोई डाउट नहीं, अभी सिर्फ आप समझोगे। डाउट के लिए मैं आपको स्पेशल टाइम दूंगा, आपके दिमाग में भी डाउट आता होगा तो लिख के बाजू में छोड़ दो। ओके, अभी चुपचाप मैं जो कह रहा हूँ वो सुनते जाओ, जो मैं कह रहा हूँ वो सुनते जाओ। मैं सारे डाउट्स, मैं जो एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ जिसमें सारे डाउट्स आपके क्लियर होने वाले हैं, ठीक है, no doubt, nothing in between. Okay, तो अब जहां अब ये बता दूं कि लॉ ये भी कहता है, सेक्शन 23 ये भी कहता है कि अगर कोई स्टेट से आप एग्जाम सप्लाई कर रहे हो, जैसे book sale, educational book sale exempt supply है, और समझ लो मेरा एक दिल्ली में ब्रांच है और दिल्ली में सिर्फ मैं बुक सेल करता हूँ, वहाँ ट्रेनिंग कोचिंग नहीं करता हूँ, तो मेरी इवन दो वहाँ ब्रांच है जहाँ से मैं बुक सेल कर रहा हूँ, एग्जाम सप्लाई है, तो वहाँ वो स्टेट में मैं टैक्सेबल सप्लाई नहीं कर रहा हूँ, तो मुझे रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं होती है। Even though exempt supply is taxable, पर गवर्नमेंट ने स्पेशल ये बेनिफिट दिया है, सेक्शन 23 में कहा है कि अगर आप नील रेट सप्लाई कर रहे हो, नॉन टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो, एग्जाम सप्लाई कर रहे हो और, और दूसरा कोई भी वहां सप्लाई नहीं कर रहे हो, तो उस प्लेस ऑफ बिजनेस का, आई रिपीट द वर्ड, उस प्लेस ऑफ बिजनेस का आपको रजिस्ट्रेशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। ठीक है, तो चलिए <clears throat> उसके बाद में जहां तक देखा जाए, single registration in a state और यूटी, ये कौन से भी मैं आपको समझा देता हूं। Single registration in a state और यूटी का मतलब क्या है? अगर लेट्स से example state of Maharashtra, okay, और महाराष्ट्र में वी स्मार्ट की एक, एक से ज्यादा ब्रांचेस है, सेम बिजनेस कर रही है या डाइवर्सिफाइड बिजनेस कर रही है, पर under one PAN, under one PAN, तो पैन इंडिया जहां तक है महाराष्ट्र में, अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो हम ओके एक ही पैन में सारे बिजनेस कर रहे हैं। समझ लो वी स्मार्ट का रियल एस्टेट का बिजनेस है महाराष्ट्र में, वी स्मार्ट का ट्रेनिंग कोचिंग का बिजनेस है, वी स्मार्ट का होटल है, ओके, पर पैन एक ही चल रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए कि मैं सिमिलर बिजनेस करूं या सेपरेट बिजनेस करूं, गवर्नमेंट तो कहती है कि स्टेट वाइज आपको एक ही रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। ओके, तो एक ही रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ, यहाँ पे ध्यान से सुनना, इसका मतलब यहाँ पे ये हुआ कि रजिस्ट्रेशन अगर मेरा एक है तो G S T R one एक है, G S T R three भी एक है, सारे कंप्लायंसेस सिंगल हो गए। ओके, कॉमन आईटीसी होगा, कॉमन जीएसटीआर टू भी बनेगा, और ये common ITC, common return, common okay outward supply statement, common compliances हो गए।
तो गवर्नमेंट कहीं पे भी फोर्स नहीं करती है कि अगर आपका सेपरेट वर्टिकल होगा तो आपको सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेने पड़ेंगे, ऐसा गवर्नमेंट का थोड़ा भी फोर्स नहीं है। आप सिंगल रजिस्ट्रेशन में सारी चीजें कर सकते हो, फिर वो सिमिलर या डिफरेंट टाइप ऑफ बिजनेस है। लेकिन लोग जो है अगर यहाँ पे नेचर बदल जाता है, इवन दो कंपनी एक ही है, पैन एक ही है, पर नेचर बदल जाता है, <coughs> तो वो सिचुएशन में यहाँ पे सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेते हैं, <clears throat> वो सिचुएशन में यहाँ सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेते हैं। और अब एक सवाल खड़ा होता है कि क्या सेम स्टेट में मैं अंडर सेम पैन अलग अलग ब्रांचेस के लिए सेपरेट रजिस्ट्रेशन ले सकता हूं क्या? Yes, multiple place of business का आप सेपरेट रजिस्ट्रेशन ले सकते हो। ओके, मल्टीपल प्लेस बिजनेस का सेपरेट रजिस्ट्रेशन ले सकते हो, गवर्नमेंट को कोई दिक्कत नहीं है। वैसे तो गवर्नमेंट कहती है सिंगल रजिस्ट्रेशन भी चलेगा, हम तो आपको फोर्स कर ही नहीं रहे, <coughs> हम आपको फोर्स कर ही नहीं रहे, सिंगल भी चलेगा। लेकिन अगर आपको अलग अलग ब्रांच के लिए अलग अलग लेना है तो आप लो। जैसे वी स्मार्ट की ब्रांच पुणे में, वी स्मार्ट की ब्रांच महाराष्ट्र में नागपुर में, वी स्मार्ट की ब्रांच महाराष्ट्र में औरंगाबाद में, तो ऐसे केस में मैं चाहूँ तो अलग अलग जीएसटी रजिस्ट्रेशन भी ले सकता हूँ, या सबका मिला के सिंगल रजिस्ट्रेशन भी ले सकता हूँ, या मेरा डाइवर्सिफाइड बिजनेस होगा तो मैं सेपरेट भी ले सकता हूँ, या सिंगल रजिस्ट्रेशन भी ले सकता हूँ। गवर्नमेंट से मुझे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, गवर्नमेंट सेपरेट भी अलाउ करते हैं। Separate registration under separate registration within a state, separate registration within a state क्या बेनिफिट है? बेनिफिट अगर सिमिलर बिजनेस होगा तो इतना ज्यादा नहीं है, जैसा सभी जगह ट्रेनिंग कोचिंग चल रहा है तो फिर कोई इतना ज्यादा बेनिफिट नहीं है। सिंगल रजिस्ट्रेशन ले लो, दैट बेटर। ओके, सारे ब्रांचेस का, जहां principal place of business Pune होगा, एक वर्ड आया पिक्चर में, principal place of business Pune होगा और बाकी मेरे एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेसेस हो गए। लेकिन अगर आपके डाइवर्सिफाइड बिजनेस हो गए, जैसा रियल एस्टेट में भी है, या फिर वी स्मार्ट यहाँ स्वीट शॉप भी है, वी स्मार्ट यहाँ पे under same PAN, separate entity नहीं, अंडर सेम पैन, ओके, जहां तक है ट्रेनिंग कोचिंग भी है, वी स्मार्ट की कैटरिंग भी है, वी स्मार्ट का मेज भी है, अलग अलग बिजनेस हो गए, तो ये एडवाइजेबल होता है कि आप सेपरेट रजिस्ट्रेशन लो। इवन दो पैन एक होगा पर सेपरेट जीएसटी का रजिस्ट्रेशन लो। क्यों? क्योंकि बेटा अगर सिंगल रजिस्ट्रेशन लिया तो बड़ी गड़बड़ हो जाती है। ओके, जीएसटीआर वन कैसा दिखेगा आपका? इमेजिन करो मेरी स्वीट शॉप भी है, मेरी मेज भी है, ओके, मेरा यहाँ पे होटल बिजनेस भी है, मेरा जो है यहाँ पे रियल एस्टेट भी है, ट्रेनिंग कोचिंग भी है, तो मेरा जीएसटीआर वन कैसा दिखेगा? जीएसटीआर वन मेरा आउटवर्ड सप्लाई में दिखेगा। रियल एस्टेट में फ्लैट बेचे, सडनली ट्रेनिंग कोचिंग, फिर लड्डू बेचे, फिर जलेबी बेची, फिर ये बेचा, क्योंकि स्वीट शॉप भी है, मेस में खाना भी दिया, वो ऐसा आउट तुम्हारा एक जीएसटीआर वन अच्छा नहीं लगेगा। ओके, और उसमें फिर आपके आईटीसी, आईटीसी में ओके मैंने कैमरा खरीदा, मैंने ट्रेनिंग कोचिंग के लिए फैकल्टी सर्विस ली और सडनली बेसन खरीदा लड्डू के लिए, ओके बेसन खरीदा लड्डू के लिए, फिर मैंने ओके रियल एस्टेट के लिए सीमेंट खरीदा, वो आईटीसी टू भी दिखेगा कैसा आपका? सही नहीं दिखेगा। और उसके बाद में स्टॉक मैचिंग बड़ी मुश्किल जाती है। तो ऐसे सिचुएशन में ये स्ट्रांगली एडवाइजेबल रहता है जब आपका डिफरेंट वर्टिकल्स हो गया अंडर सेम पैन, तो आप जीएसटी के इन अ स्टेट सेपरेट रजिस्ट्रेशन लो। ओके।
आ, ये in a state different registration लो, ये समझ में आया कि नहीं आया आपके? यस। तो <clears throat> मैं कहना क्या चाहता हूँ, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपका बिजनेस स्टेट वाइज है तो स्टेट वाइज तो कंपलसरीली, बोलो मेरे साथ एक बार फिर से, स्टेट वाइज आपको कंपलसरीली सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेने ही पड़ते हैं, फिर वो सिमिलर बिजनेस हो या ना हो, वो सिमिलर बिजनेस हो या ना हो, आपको सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेने ही पड़ते हैं, स्टेट वाइज लेने ही पड़ते हैं। उसके बाद में सेम स्टेट में गवर्नमेंट आपको फोर्स नहीं करती है कि आप अलग-अलग लो, गवर्नमेंट तो कहती है कि सिंगल ही लो, लेकिन अगर आपको मल्टीपल रजिस्ट्रेशन लेना हो तो सेम स्टेट में आप मल्टीपल जीएसटी के रजिस्ट्रेशन ले सकते हो। फायदा यह है कि स्टॉक वगैरह मैच करना, सेपरेट बिजनेस का सेपरेट स्टॉक रखना, डिपार्टमेंट की परेशानी कम से कम लेना, यह आपके लिए अच्छा है। नुकसान क्या है? नुकसान यह है कि अगर आपने सेपरेट रजिस्ट्रेशन लिए, ओके, सेपरेट रजिस्ट्रेशन लिए तो आपको सबके जीएसटी आर वन अलग से फाइल करने पड़ेंगे। For each registered number GST R one, GST R three B, in simple word आपको सबके अलग अलग कंप्लायंस करने पड़ेंगे, जिसके लिए आपको ऑडिट फीस देनी पड़ेगी जीएसटी की, जिसके लिए रिटर्न फाइलिंग फीस देनी पड़ेगी, वो कॉस्ट आपको लग सकती है, कंप्लायंस कॉस्ट लग सकती है। ये कॉन्सेप्ट समझा क्या आपको? अगर ये कॉन्सेप्ट समझा होगा तो बताइए यस सर समझ में आया, ये कॉन्सेप्ट हमारे समझ में आया, यस और नो? रजिस्ट्रेशन वाला कॉन्सेप्ट समझ में आया क्या? चलो, पर ये सारा डिस्कशन एक पॉइंट पे हो रहा था अंडर सेम पैन, ठीक है। चलो अब आपको मैं एक मिडास टच देता हूं, और ये मिडा, मिडास टच ये रेगुलर बैच वालों को ही मिलता है, एग्जाम ओरिएंटेड वालों को नहीं मिलता है। उनका पूरा डिस्कशन एग्जाम ओरिएंटेड के हिसाब से होता है, ठीक है। अब मैं थोड़ा बैकग्राउंड में जाता हूँ। यस, एग्जाम ओरिएंटेड बैच में जहाँ रिक्वायर्ड है वहीं हिस्ट्री होती है, पर रेगुलर बैच में मैं बार बार मिडास, मिडास टच देता हूँ, ओके, जहाँ सब्जेक्ट का इंटरेस्ट बूस्ट हो जाए। भाई ये <clears throat> अगर किसी के दिमाग में होगा जीएसटी, ठीक है जीएसटी आपने पढ़ा होगा, सब बहुत बेसिक है, पर मैं ये लेना चाहूँगा, ये डिस्कशन लेना चाहूँगा। और वो क्या, यहाँ पे सर ये स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन कंपलसरी क्यों रखे गए, इसका क्या लॉजिक है? अगर हम थोड़ा डेप्थ में जाए तो डेप्थ में शायद कुछ स्टूडेंट्स को पता भी होगा, पर एक टच लेते हैं, मिडा, मिडास टच लेते हैं, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट ओके, आ, आ, ये कॉन्सेप्ट बड़े आगे काम आएंगे। ओके, महाराष्ट्र में आपकी ब्रांच है, एमपी में आपकी ब्रांच है, ओके, राजस्थान में और चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ में चंडीगढ़ यू, यूनियन टेरिटरी है। अब इमेजिन करो यहाँ पे <clears throat> कि महाराष्ट्र में अगर आपकी ब्रांच होगी, सैमसंग कंपनी है, पैन एक ही है, और उनकी फैक्ट्री यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है। ओके, तो दूसरी आपको एक बात बता दूं कि जो अब सैमसंग की फैक्ट्री है, जीएसटी डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, जो डेस्टिनेशन पे आपका सप्लाई होगा वो गवर्नमेंट उसका टैक्स कलेक्ट करेगी। जैसे, जैसे एक सिंपल एग्जांपल ले ले तो महाराष्ट्र में अगर इंट्रा सेल होता है, सुनिएगा ध्यान से, महाराष्ट्र में अगर इंट्रा सेल होता है तो वहां क्या लगेगा, सीजीएसटी और एसजीएसटी। सीजीएसटी का रेवेन्यू तो सेंट्रल का है नो डाउट, लेकिन एसजीएसटी का रेवेन्यू कौन लेगा भाई, कौन से डेस्टिनेशन पे सप्लाई हुआ, ये महाराष्ट्र के डेस्टिनेशन पे सप्लाई होगा तो इसका रेवेन्यू महाराष्ट्र गवर्नमेंट लेगी। ओके, इसका रेवेन्यू महाराष्ट्र गवर्नमेंट लेगी।
सेम लॉजिक हम एमपी गवर्नमेंट को लगाते हैं। एमपी में अगर मेरी फैक्ट्री और वहां सप्लाई होता है, इंट्रा होता है, या मेरा सर्विस है और वहां इंट्रा होता है, तो वहां एसजीएसटी लगेगा, वहां की एसजीएसटी का रेवेन्यू एमपी गवर्नमेंट लेगा क्योंकि डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे अगर ले राजस्थान और सिमिलर चंडीगढ़, चंडीगढ़ में अगर इंट्रा होता है तो सीजीएसटी और यूटीजीएसटी लगता है। सीजीएसटी और यूटीजीएसटी, तो यहाँ यूटीजीएसटी का revenue Chandigarh union territory use करेगी, ओके, और सीजीएसटी का रेवेन्यू सेंट्रल होगा। इसमें एक सवाल भी आ सकता है, सर यूटीजीएसटी भी तो सेंट्रल का ही रेवेन्यू है क्योंकि ओके यूनियन टेरिटरी सेंट्रल गवर्नमेंट कर, गवर्न करती है, तो फिर सीजीएसटी का रेवेन्यू भी सेंट्रल का हो सकता है और यूटीजीएसटी का रेवेन्यू भी सेंट्रल का हो सकता है, <clears throat> सेंट्रल का हो सकता है। तो ऐसे केस में यूटीजीएसटी अलग से क्यों लगाते हैं? ये बेसिक क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में आ सकता है और इसको ही कहते हैं मिडास टच। जब तुम्हारे बेसिक क्वेश्चन अगर मेरे एक्सप्लेनेशन में सॉल्व हो जाए तो सब्जेक्ट का इंटरेस्ट बूस्ट हो जाता है, और सब्जेक्ट का इंटरेस्ट अगर बूस्ट हो जाए तो डेफिनेटली ओके आपका सब्जेक्ट से एक बार अगर प्यार हो जाए ना तो मार्क्स बढ़ गए समझ लो। बस सब्जेक्ट से प्यार होना जरूरी है, ओके, सब्जेक्ट बर्डन होना नहीं जरूरी है। तो ये यूटीजीएसटी यूनियन टेरिटरी में ये भी सेंट्रल का रेवेन्यू है यूटीजीएसटी। हाँ मानता हूँ कि ये कलेक्शन सेंट्रली करती है यूटीजीएसटी क्योंकि गवर्न ही सेंट्रल कर रही है, पर वो खर्चा सिर्फ वो यूनियन टेरिटरी के लिए होता है, इसलिए वो सेपरेटली कलेक्ट होता है सीजीएसटी और यूटीजीएसटी। चलिए ये डायग्राम से मैं क्या समझाना चाहता हूँ, ये डायग्राम से मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। ओके, ये डायग्राम से ये समझाना चाहता हूँ कि जीएसटी डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। अगर गवर्नमेंट ऐसा करती जीएसटी में, अगर गवर्नमेंट ऐसा करती कि नहीं जी पैन जैसा जीएसटी का सिंगल रजिस्ट्रेशन हो, कंसोलिडेटेड रजिस्ट्रेशन हो, ओके, यानी जितनी भी तुम्हारी ब्रांचेस है, <clears throat> सुनिएगा, सॉरी बेटा कुछ प्रॉब्लम आ गया था, फिर से लेते हैं। तो मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि जहां तक देखा जाए अगर गवर्नमेंट ऐसा करती कि नहीं सिंगल रजिस्ट्रेशन लो, ओके जीएसटी में बस एक ही रजिस्ट्रेशन लो, तो गड़बड़ क्या हो जाती है। एक समझ लो मैंने रजिस्ट्रेशन ओनली महाराष्ट्र में लिया, तो जो मेरा सप्लाई एमपी में हुआ, राजस्थान में हुआ, चंडीगढ़ में होगा, उसका टैक्स कैसे दूंगा? क्योंकि रजिस्ट्रेशन तो एक ही है, सेंट्रलाइज रजिस्ट्रेशन है, एक ही रजिस्ट्रेशन है, उसका टैक्स मैं कैसे दूंगा? प्रैक्टिकली उसका टैक्स अलग अलग स्टेट में देना कैसे पॉसिबल होगा? कैसे पॉसिबल होगा? नहीं होगा। इसलिए सेंट्रलाइज रजिस्ट्रेशन रखा ही नहीं है जीएसटी में। ओके, पहले था सर्विस टैक्स में था, ओके, पर जीएसटी में सेंट्रलाइज रजिस्ट्रेशन नहीं रखा है। क्यों? क्योंकि जीएसटी ड्यूअल मॉडल में आया है, जीएसटी सीजीएसटी और एसजीएसटी मॉडल में आया है, और जो स्टेट का टैक्स उसी स्टेट में देना है, इसलिए जीएसटी में स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन कंपलसरी किए गए हैं, क्योंकि जीएसटी डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। Okay, GST destination based tax है। ये समझ में आया कि नहीं आया भाई साहब? ये समझा होगा, मजा आया होगा, लॉजिक बेसिक में जाने में मजा आया होगा तो एमजेड टाइप करो, बेसिक में जाने में मजा आया होगा तो एमजेड टाइप करो। <clears throat> चलो, तो अब यहां पे ये जो है हमने कॉन्सेप्ट को देखा और कॉन्सेप्ट में ये सारी बातों को देखा कि क्यों स्टेट वाइज सेपरेट रजिस्ट्रेशन करवाए गए हैं। ओके, चलो अब आगे डिस्कशन को आएंगे और Regular Batch में ऐसे ही कॉन्सेप्ट मिडास टच देंगे। ओके, और मैं आपकी डेप्थ ऐसी बढ़ाऊंगा ना बॉस कि आपको मजा आएगा।
हाँ, एग्जाम ओरिएंटेड बैच में एनालिसिस हो गया हमारा, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि separate registration, single registration, state wise होना चाहिए। ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच है भाई, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी एनालिसिस क्लियर, पर डेप्थ रेगुलर बैच में ही मिलेगी आपको। डन डन। चलो अब आते हैं हमारे आगे के कॉन्सेप्ट पे। सेक्शन 25, एक कॉन्सेप्ट यहां पे सेक्शन 25 क्या कहता है रजिस्ट्रेशन की प्रोसीजर के बाद। सेक्शन 25 कहता है 25(4, जो आगे और डिटेल में पढ़ेंगे, establishment with separate registration whether within the same state और different state are treated as distinct person, are treated as distinct person, जिसे मैं आगे डीडीपी वर्ड यूज करूंगा। डीडीपी मतलब डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन। सेक्शन 25(4 ये कहता है कि अगर आपने अलग अलग रजिस्ट्रेशन लिए, आपने वन और मोर रजिस्ट्रेशन लिए इन अ सेम स्टेट, सुनना, सेम स्टेट में या अलग स्टेट में, तो हर एक रजिस्ट्रेशन के लिए आप डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाओगे। हर एक रजिस्ट्रेशन के लिए डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाओगे। Okay, distinction affect various aspect of GST compliance including invoice, tax liability और आईटीसी। और जितने आप अलग-अलग माने जाओगे उतना आपके कंप्लायंसेस बढ़ेंगे। मतलब यह है कि अगर मेरा अंडर सेम पैन, जिसकी एक ही बैलेंस शीट बन रही है, एक ही प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बन रहा है, पर अगर मैंने पुणे ब्रांच का सेपरेट रजिस्ट्रेशन लिया और नागपुर ब्रांच का सेपरेट रजिस्ट्रेशन लिया, तो इनको जीएसटी के कॉन्टेक्स्ट में अलग माना जाएगा। आप बैलेंस शीट एक ही बनाओ, आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एक ही बनाओ, आप इनकम टैक्स रिटर्न एक ही फाइल करो, उस हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दोनों का जीएसटी कंप्लायंस अलग होगा। दोनों का GST R one, three B, ITC, ITC ledger, e cash ledger, e credit ledger, ये सारा सेपरेट मेंटेन किया जाएगा, सारा सेपरेट मेंटेन किया जाएगा। ओके, ये सेक्शन 25(4 कहता है। अब यहां पे एक चीज को समझो, जैसे ही 25(4 ने ये कह दिया कि ये डिस्टिंक्ट पर्सन है, सुनना, ये डिस्टिंक्ट पर्सन है क्योंकि सेपरेट रजिस्ट्रेशन है, वैसे आपके कंप्लायंस तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी। और अब जो हम पैरा 2 पढ़ रहे हैं शेड्यूल 1 का, उसका भी इंपैक्ट आपके ऊपर आएगा। चलिए 25(4 का पहला पार्ट डिस्टिंक्ट पर्सन हमने पढ़ लिया, पहले पूरा पढ़ लेते हैं फिर इंपैक्ट देखते हैं। उसके बाद में यहां पे distinct person with establishment in different states, 25(5, 25(5। अब देखो मैं कहता क्या हूं, आप क्या लेते हो, और इसमें गड़बड़ क्या हो जाती है, ये समझने की कोशिश करना। दोस्तों मैंने ये कहा कि आपको स्टेट वाइज कंपलसरी रजिस्ट्रेशन है, इससे आपने क्या लिया कि भाई स्टेट में मेरी एस्टेब्लिशमेंट होगी तो मुझे रजिस्ट्रेशन लेना ही पड़ता है। नहीं, इसके साथ आप दो बातें भूल गए।
फिर से मैं अपने स्टेटमेंट को रिपीट करता हूं, और क्या आपको स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन लेना कंपलसरी है, पर कब? अगर वहां से, उस स्टेट से आप टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो from your place of business, अगर उस स्टेट से आप टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो from your place of business, मतलब क्या हुआ? मतलब क्या हुआ कि अगर कोई स्टेट में मेरी एस्टेब्लिशमेंट है, वहां हेड ऑफिस है, पर वहां से कोई सप्लाई नहीं कर रहा हो भाई, जैसा वी स्मार्ट का दिल्ली में हेड ऑफिस है, वहां से कोई सप्लाई नहीं हो रहा है, बस हमने वहां स्टाफ रखा हुआ है एक ब्रांडिंग के लिए कि वी स्मार्ट का ऑफिस दिल्ली में है, ओके, इंटरनेशनल, अ, अ, कस्टमर्स के लिए, या फिर वहां जस्ट इंक्वायरी के लिए कि भाई कुछ स्टूडेंट्स के जो कोई प्रॉब्लम हो गए तो उनको वहां से ऑर्डर हो जाए, पर सप्लाई वहां से नहीं हो रहा है, वहां से ऑर्डर नहीं ली जा रही है। एग्जाम्पल अज्यूम कर रहे हैं, जस्ट एक ऑफिस है, जस्ट एक एस्टेब्लिशमेंट है, ओके, पर we are not doing any taxable activity from that office, तो मुझे दिल्ली में रजिस्ट्रेशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। ओके, तो इससे मैं क्या कन्वे करना चाहता हूं और जो मैं कन्वे करना चाहता हूं वही आपके दिमाग में जाना चाहिए कि ऐसा नहीं है कि आपको हर स्टेट में रजिस्ट्रेशन अगर एस्टेब्लिशमेंट होगा तो लेना ही पड़ता है। नहीं, अगर कोई स्टेट में जस्ट एस्टेब्लिशमेंट है, ओके, जस्ट एस्टेब्लिशमेंट है और, और वहां से कोई टैक्सेबल सप्लाई नहीं हो रहा है, कोई सप्लाई नहीं हो रहा है, या वहां एग्जाम सप्लाई हो रहा है, या वहां नील रेटेड या नॉन टैक्सेबल सप्लाई हो रहा है, तो मुझे वहां रजिस्ट्रेशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। ये पॉइंट समझा क्या? ये पॉइंट समझा होगा तो मैं आगे बढ़ता हूं, समझा होगा तो ओके एस एम टाइप करो, समझा, ओके समझा होगा तो एस एम टाइप करो, ठीक है। अब इस डिस्कशन के बेस पर मैं चीजें आगे बढ़ाता हूं, और वो कौन सी? If a person has one registered establishment in a state, one registered establishment in a state or UT, and another establishment in a different state or UT, even if unregistered, these establishment are still considered as establishment of distinct person. भाई साहब मतलब समझे क्या? अगर आपकी एक स्टेट में एस्टेब्लिशमेंट रजिस्टर्ड है और दूसरे स्टेट में अनरजिस्टर्ड है, क्यों अनरजिस्टर्ड है? क्योंकि दूसरे स्टेट में, यहां पे सुनना, ओके, एक स्टेट में रजिस्टर्ड है और दूसरे स्टेट में अनरजिस्टर्ड है, क्योंकि दूसरे स्टेट में टैक्सेबल सप्लाई करते ही नहीं है, या दूसरे स्टेट में आप एग्जाम्प्ट या नील रेट सप्लाई करते ही नहीं हो, तो वो सिचुएशन में इवन दो वो एस्टेब्लिशमेंट अनरजिस्टर्ड होगी, पर ये रजिस्टर्ड और वो अनरजिस्टर्ड एस्टेब्लिशमेंट डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाएंगे। मतलब दिल्ली में जो वी स्मार्ट का ऑफिस है जहां से कोई सप्लाई नहीं होता है, सिर्फ student grievances, students problem, student doubt, okay, या स्टूडेंट अपना स्टेट, स्टेटस चेक करते हैं कि बुक्स नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है वहां पे, पर वहां से सप्लाई नहीं होता है। सप्लाई मतलब क्या? ओके, सप्लाई मतलब sale, transfer, barter, exchange, lease, rental, disposal made और agreed to be made for consideration in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। वहां से कोई सप्लाई नहीं हो रहा है, वहां से हो सकता है इंक्वायरी हैंडल हो रही होगी, हो सकता है स्टूडेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो रहे होंगे, ओके, हो सकता है ब्रांडिंग के लिए हमने वहां एक्टिविटी रखी हो, ये समझ में आया कि नहीं आया? तो ऐसे सिचुएशन में बेटा ओके, इवन दो वो दिल्ली प्रीमाइस हमारा जीएसटी में दिल्ली में अनरजिस्टर्ड है, लेकिन वो, वो ऑफिस और पुणे ऑफिस ये डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाएंगे, डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाएंगे। या कोई एग्जाम सप्लाई कर रहा हो, कोई मेरी फैक्ट्री है ओके, और वो फैक्ट्री एमपी में जहां सिर्फ एग्जाम्प्टेड गुड्स बन रहा है, एग्जाम्प्टेड ही बन रहा है, तो वो मेरी factory even though exempted goods बना रही होगी, अनरजिस्टर्ड होगी, पर डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाएंगे। ये समझा क्या? अगर ये पॉइंट टू समझा होगा ओके, तो ये सेक्शन 25(5 तो 2 टाइप कीजिएगा। तो very important note, treatment of distinct person applies regardless of registration status and influence of GST compliance for each establishment separately. ये इतनी अच्छा स्टेटमेंट है जिसको हाईलाइट आप जरूर करो कि डिस्टिंक्ट पर्सन जब भी बात आएगी तो डिस्टिंक्ट पर्सन में आपका रजिस्ट्रेशन स्टेटस क्या है वो नहीं देखा जाएगा। डिस्टिंक्ट पर्सन में ओके, यहां पे इंपॉर्टेंट ये है कि 25(4 और 25(5 में अगर सिचुएशन आती है तो वो डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाएंगे। अब आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि 25(4 और 25(5 में क्या डिफरेंस है, रीड करके बताओ। ऊपर जो 25(4 दिया है और नीचे 25(5 दिया है, दोनों में क्या डिफरेंस है, प्लीज रीड करके बताओ। पहले डिफरेंस बताओ, फिर आपके डाउट्स एंटरटेन करूंगा। पहले डिफरेंस बताओ। अगर आप 25(4 देखते हो तो 25(4 में दोनों भी रजिस्टर्ड है, फिर वो सेम स्टेट में हो या डिफरेंट स्टेट में हो, दोनों भी रजिस्टर्ड है तो दोनों डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाएंगे। और 25(5 में ओके एक रजिस्टर्ड है और दूसरा अनरजिस्टर्ड अनदर स्टेट में होना चाहिए। एक कम ऑन कम ऑन, एक रजिस्टर्ड है दूसरा अनदर स्टेट में एस्टेब्लिशमेंट जो अनरजिस्टर्ड है, अनदर स्टेट भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, डिफरेंट स्टेट में अनरजिस्टर्ड है, सेम नहीं, डिफरेंट स्टेट में अनरजिस्टर्ड है, तो वो केस में वो डिस्टिंक्ट पर्सन माना जाएगा। अब इसमें सवाल खड़ा हो सकते हैं, सर अगर सेम स्टेट में, आ, वो, अ, अनरजिस्टर्ड होगा तो ऐसा नहीं हो सकता है, ऐसा प्रैक्टिकली नहीं हो सकता है कि सेम स्टेट में आपका रजिस्ट्रेशन है और दूसरा अनरजिस्टर्ड। हाँ, ये तभी हो सकता है दूसरा अनरजिस्टर्ड जब वो एग्जाम सप्लाई हो, तो सेम स्टेट में होगा, सुनिए ध्यान से, सेम स्टेट में होगा और वो अनरजिस्टर्ड होगा तो वो डिस्टिंक्ट पर्सन नहीं माना जाएगा। 25(5 में, हाँ, अब यहाँ पे थोड़ा क्रिटिकल पॉइंट आ जाता है और यहाँ ऐसा पॉइंट आता है कि मन नहीं मानता है, पर जो मैं कह रहा हूं वहां मन मनवाना पड़ेगा।
ओके, मन मनवाना पड़ेगा। पहली बात तो आपको ये बता दूं, अगर आपका सेम स्टेट में रजिस्ट्रेशन है तो दूसरी प्लेस आपको रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं, वो एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस में ऐड हो जाती है। ओके, अगर आपका सेम प्लेस में, जैसे पुणे में मेरा रजिस्ट्रेशन है और नागपुर में मेरी ब्रांच है, तो नागपुर की ब्रांच मुझे वो एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस में ऐड कर देना पड़ता है या फिर सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है, दो ऑप्शन मिलते हैं। हाँ, लेकिन कहीं पे अगर आप एग्जाम सप्लाई कर रहे होगे, ओके, नील रेट सप्लाई कर रहे होगे, तो हाँ उसको आप अनरजिस्टर्ड रख सकते हो। पर वो केस में अगर आप उसको अनरजिस्टर्ड रखते हो तो वो सिचुएशन में जहां तक है वो डिस्टिंक्ट पर्सन नहीं माना जाएगा अगर वो अनरजिस्टर्ड होगा। लेकिन जनरली अभी डिपार्टमेंट क्या कर रहा है, मैं डिपा-, डिपार्टमेंट की बात कर रहा हूँ, डिपार्टमेंट ये फोर्स कर रहा है कि अगर सेम स्टेट में, सुनना ध्यान से, सेम स्टेट में आपका अगर, अ, अनरजिस्टर्ड कोई ऐसा ब्रांच है या कोई ऐसा आपका फैक्ट्री है जहां एग्जाम्प्ट या नील रेट सप्लाई आप बना रहे हो, तो भी आप वो डिक्लेयर करो ओके मेन रजिस्ट्रेशन में as additional place of business. ये डिपार्टमेंट से कंटिन्यूअस फोर्स है। बहुत लोगों का इंटरप्रिटेशन ये है कि हमने एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस उसको डिक्लेयर करना चाहिए, इसलिए आज का सेटल पोजीशन बता देता हूं कि सेम स्टेट में ओके ये रेयर चांसेस है कि एक आपका रजिस्टर्ड है और एक दूसरा अनरजिस्टर्ड है। दूसरा अनरजिस्टर्ड हो नहीं सकता, दूसरा आइदर रजिस्टर करना पड़ेगा या आपको मेन में एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस उसको डिक्लेयर करना पड़ेगा। ओके, मेन में उसको additional place of business declare करना पड़ेगा। ये पॉइंट समझ में आया क्या? ये तभी पॉसिबल है जब आपका ओके ऐसा कोई एस्टेब्लिशमेंट अदर डिफरेंट स्टेट में होगा जो यहाँ exempt supply, nil rate supply या सप्लाई नहीं कर रहा होगा। ये समझा या नहीं समझा? ये समझा या नहीं समझा? प्लीज बताओ। तो सेम स्टेट में ऐसी सिचुएशन प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम लोगों का इंटरप्रिटेशन है कि सेम स्टेट में दूसरी ब्रांच आइदर मेन रजिस्ट्रेशन के साथ मर्ज करनी पड़ती है एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस, या फिर या फिर सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। डन। ओके, तो ये था रिगार्डिंग टू यहां पे सेकेंड पॉइंट। हाँ चलो दोस्तों, यहां पे एक आपका <clears throat> सवाल आ सकता है। अब मैं थोड़ा मिडास टच देना चाहता हूं। जब भी मैं मिडास टच कहूं यानी समझ जाना ओके कि ये स्पेशली आपके लिए है। <laughs> एक सवाल आपका ये आ सकता है और वो कि सर अगर मेरी अनरजिस्टर्ड प्रीमाइसेस ये स्टेट में होगी, अब सर मेरी यहाँ अनरजिस्टर्ड है, वहां अनरजिस्टर्ड है, सभी जगह अनरजिस्टर्ड है, ऐसा प्रैक्टिकली हो सकता है क्या? महाराष्ट्र में अनरजिस्टर्ड, गुजरात में अनरजिस्टर्ड, इधर अनरजिस्टर्ड, ऐसा प्रैक्टिकली सिर्फ दो ही केस में हो सकता है, अदरवाइज नहीं हो सकता। ये सवाल उठना, ये ये सवाल आया क्या आपके दिमाग में? आया होगा तो यस कहो। ओके, आया होगा तो यस कहो कि सर यहाँ पे भी अनरजिस्टर्ड है, वहां पे भी अनरजिस्टर्ड है, फिर मेरी दो ही ब्रांच है, महाराष्ट्र में भी अनरजिस्टर्ड है और उधर भी अनरजिस्टर्ड है।
ओके, तो दोनों क्या डिस्टिंक्ट बोले जाएंगे क्या? पहली बात तो दोनों डिस्टिंक्ट बोले जाएंगे नहीं बोले जाएंगे ये सरफेस लेवल की बात है, थोड़ा डेप्थ में जाते हैं। सेक्शन 25 अगर आप यहां पे, अब मैं, मैं जो कह रहा हूं, ओके सुनना, सेक्शन 25 क्या कहता है? सेक्शन 25 कहता है, अब मैं जो कह रहा हूं एक एक पॉइंट समझना, और अगर इसमें कोई डाउट होगा तो ओके वहां रोक देना, क्योंकि फिर मैं रजिस्ट्रेशन चैप्टर में इसको पढ़ाऊंगा। सुनो, सेक्शन 25 कहता है कि अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर, सुनना ध्यान से, अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर थ्रेशोल्ड से ज्यादा होगा तो वो केस में आपको रजिस्ट्रेशन कंपलसरी लेने पड़ते हैं। लेट्स टेक एग्जांपल, महाराष्ट्र में मेरी ब्रांच है जिसका टर्नओवर 10 लाख है और सूरत में मेरी ब्रांच है जिसका टर्नओवर 5 लाख है। तो सेक्शन 22 कहता है कि अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख क्रॉस होता है तो रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। अब सेकंड सवाल आ जाता है, सर एग्रीगेट टर्नओवर यानी क्या? एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट का ही मतलब ये होता है कि अगर आपकी एक से ज्यादा ब्रांचेस पूरे इंडिया में होगी तो वो टोटल में लेनी पड़ेगी तो एग्रीगेट टर्नओवर के लिए। तो एग्रीगेट टर्नओवर के लिए आपको टोटल में आपको महाराष्ट्र प्लस गुजरात ऐसे 10 प्लस 5, ओके, यानी यहां आपका एग्रीगेट टर्नओवर 15 लैक्स हो जाएगा। आपका एग्रीगेट टर्नओवर 15 लैक्स हो जाएगा। 15 लैक्स ये 20 लैक्स से कम है। अगर ये 15 लैक्स 20 लैक्स से कम है तो वो सिचुएशन में जहां तक देखा जाए, यस, आपको रजिस्ट्रेशन करवाने की दोनों ब्रांचेस की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख से, आपका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख से क्या कम है। लेकिन अब मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा, लेकिन ऐसा ले लो कि महाराष्ट्र में आपका टर्नओवर 18 लैक्स है और गुजरात में आपका टर्नओवर 3 लैक्स है, तो क्या मुझे महाराष्ट्र ब्रांच का रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा? अगर मैं महाराष्ट्र ब्रांच की बात करूं तो मेरा एग्रीगेट टर्नओवर थ्रेशोल्ड से ज्यादा हो गया, क्योंकि एग्रीगेट लेते वक्त इवन दो आप महाराष्ट्र ब्रांच का रजिस्ट्रेशन करवा रहे हो, ओके, पर एग्रीगेट लेते वक्त आपको जो है, ध्यान सुनना, एग्रीगेट लेते वक्त आपको Maharashtra plus Gujarat under same PAN आपको टोटल करनी पड़ती है, और अंडर सेम पैन जो टोटल करनी पड़ती है वो आपका 18 प्लस 3 21 हो गया, 21 हो गया तो महाराष्ट्र में तो रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, नो डाउट। फिर क्या सूरत में भी लेना पड़ेगा? यस, ओके, क्यों? क्योंकि एग्रीगेट टर्नओवर, हाँ एग्रीगेट टर्नओवर सूरत का भी ट्वेंटी, अ, 20 क्रॉस हो गया, क्योंकि वहां के लिए महाराष्ट्र का भी लेना पड़ेगा, तो उस वहां का भी रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। मतलब, मतलब ऐसा होता है कि अगर दो ब्रांच अनरजिस्टर्ड होगी तो दोनों अनरजिस्टर्ड रहेगी, और अगर एक रजिस्टर्ड होगी तो दूसरे को लेना ही पड़ेगा, क्योंकि दोनों का एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख क्रॉस हो रहा है। ऐसा आप नहीं कर सकते हो किसी महाराष्ट्र का ले लेते और सूरत का नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि दोनों का एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख क्रॉस हो रहा है, थ्रेशोल्ड क्रॉस हो रहा है, इसलिए रजिस्ट्रेशन दोनों के हो गए। इसलिए अब मेरा कहना क्या है आपको, ओके, कहना यह है कि देख भाई, अगर ये अनरजिस्टर्ड है और वो भी अनरजिस्टर्ड है, सुनना, ये अनरजिस्टर्ड है और वो भी अनरजिस्टर्ड है, तो ये दोनों थ्रेशोल्ड के नीचे है, दोनों थ्रेशोल्ड के नीचे है, तो डिस्टिंक्ट पर्सन का क्वेश्चन मायना नहीं रखता, इंपॉर्टेंस नहीं रखता। क्यों? क्योंकि दोनों अनरजिस्टर्ड है, दोनों थ्रेशोल्ड के नीचे है, तो फिर डिस्टिंक्ट पर्सन बोल के भी करूं क्या, कोई कंप्लायंस ही नहीं है जीएसटी के। डिस्टिंक्ट पर्सन क्वेश्चन ये मायने कहां रखता है, अपना इंपॉर्टेंस कहां रखता है? ओके, जब तुम जीएसटी के स्कोप में आते हो, जब थ्रेशोल्ड के ऊपर जाते हो, तो ऐसे केस में अगर आपके दिमाग में ये सवाल होगा कि सर यहां का अनरजिस्टर्ड होगा, वहां का अनरजिस्टर्ड होगा, तो फिर क्या होगा, तो वो सिचुएशन में वो कोई मायना नहीं रखता है ये डेफिनेशन उसके लिए, क्योंकि वो जीएसटी के परव्यू में नहीं आया आप। ओके, लेकिन नेक्स्ट यहां सोचना, ओके नेक्स्ट यहां सोचना कि अगर आप ओके यहां अनरजिस्टर्ड दोनों, अगर यहां रजिस्ट्रेशन ले रहे हो तो वहां का भी एग्रीगेट टर्नओवर आ जाएगा और वहां पे भी रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, और दोनों जगह आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया तो आप आ गए सेक्शन 25(4 में, फिर तो डिस्टिंक्ट पर्सन हो ही गए। दूसरा, दूसरा सर अब सेकंड केस देखो, ओके, और यही एनालिसिस ये बैच की खास बात है, एग्जाम से रिलेटेड मेरा हो गया, ओके, एग्जाम को क्या जरूरी था मैंने बता दिया। अब ये जो मिराज, मिराज टच दे रहा हूं ये आपको एग्जाम ओरिएंटेड में नहीं मिलेगा। दूसरा, आपने यहां पे वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले लिया, ओके, ये वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन आपने यहां ले लिया और आपने सूरत में आपका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख से नीचे, महाराष्ट्र का आपने वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले लिया। यहां सेक्शन 22 क्या कहता है, यहां सेक्शन 22 जो मैं आगे पढ़ाऊंगा आपको कि अगर आपने महाराष्ट्र में रजिस्ट्रेशन ले लिया, सुनना, महाराष्ट्र में अगर आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया तो फिर एक जगह भी आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया होगा खुद हो गए तो आपको सारे ब्रांचेस रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन में लानी पड़ती है, एक्सेप्ट दे आर एग्जाम्प्ट या नील रेट। एक बार फिर से स्टेटमेंट, अगर कहीं पे एक भी जगह आपने रजिस्ट्रेशन लिया, अगर आपने खुद होके ले लिया, इवन दो आपका थ्रेशोल्ड क्रॉस नहीं हुआ होगा, अगर कोई एक भी जगह आपने रजिस्ट्रेशन लिया तो आपको अपनी सारी ब्रांचेस, ओके, जितने भी अदर स्टेट में है, अदर स्टेट में रजिस्ट्रेशन में कंपलसरी लानी पड़ती है, तो वो ऑटोमेटिक उसका इंपैक्ट सब पे आ जाता है। हाँ, लेना ही पड़ता है रजिस्ट्रेशन आपको, वो ऑप्शन नहीं है कि नहीं नहीं मैं महाराष्ट्र में लूंगा उधर नहीं लूंगा, ऐसा नहीं है। एक्सेप्ट, एक्सेप्ट अगर वहां से एग्जाम सप्लाई और नील रेट सप्लाई होगा तो। ये कॉन्सेप्ट समझा क्या आपको? तो पहला पॉइंट, अगर दोनों अनरजिस्टर्ड है मतलब दोनों थ्रेशोल्ड के नीचे है, ये डिस्कशन मायने नहीं रखता। दूसरा पॉइंट, अगर एक ने थ्रेशोल्ड के लिए रजिस्ट्रेशन ले लिया होगा तो दूसरे को लेना ही पड़ेगा, तो दोनों रजिस्टर्ड हो जाएंगे। तो दोनों को क-, एक, एक, एक 18 है उधर 5 है, दोनों को कंपलसरी रजिस्ट्रेशन हो जाएंगे क्योंकि एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख क्रॉस हो गया दोनों का, दोनों का एग्रीगेट टर्नओवर 20। इस तरह एक जगह आपने वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले लिया तो ऑटोमेटिकली लॉ अप्लीकेबल हो जाता है और अब सारे स्टेट में आपको रजिस्ट्रेशन लेने पड़ेंगे, इवन दो आपका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख से नीचे, पर एक जगह आप रजिस्ट्रेशन ले लिए तो सभी जगह आप रजिस्टर बन जाओगे, और एक बार आप रजिस्टर बन गए तो सभी जगह टैक्सेबल बन जाओगे। तो ध्यान से सुनना, ये, ये मन नहीं मानेगा तो भी लॉ ऐसा ही है। आई होप।
बेटा ओके ट्वेंटी लैक्स का लिमिट, हाँ अब रुक जाओ। ओके अब आपका सवाल होगा कि जहाँ दस लाख का टर्नओवर लिमिट है वहाँ चालीस लाख का टर्नओवर लिमिट है, ओके वहाँ क्या? भाई साहब एक चीज़ कहो, क्या गांठ बांध लो, बाकी डिटेल डिस्कशन में रजिस्ट्रेशन चैप्टर में कहूँगा, ओके रजिस्ट्रेशन चैप्टर में लूँगा, और एक गांठ बांध लो, क्या एक जगह भी आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया ना तो सभी जगह रजिस्ट्रेशन करने पड़ते हैं, except exempt supply and nil rate supply. है समझ में आ गया तो ठीक, समझ में आ गया तो ठीक, यस और नो? चलो बस अब अब रजिस्ट्रेशन चैप्टर में देखेंगे ये सब, देख रजिस्ट्रेशन चैप्टर में देखेंगे बेटा, एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस वगैरह सब सब। अब इसके आगे ये सारे क्वेश्चन रजिस्ट्रेशन चैप्टर में जितना रिक्वायर्ड था मैंने पढ़ा दिया, नहीं तो पता चलेगा ओके कि शेड्यूल ओके सॉरी शेड्यूल वन किधर के किधर भाग गया, हम किधर के किधर चले गए। चलो अब हमारे डिस्कशन पे आते हैं। अभी बेटा ये जो हमने ट्वेंटी फाइव फोर और ट्वेंटी फाइव फाइव देखा, इसके बेस पर <clears throat> अब मैं आता हूँ हमारे ऊपर के कॉन्सेप्ट पे, जो यहाँ वापस आ जाओ पैरा टू पे। और पैरा टू क्या कहता है देखो, पैरा टू कहता है सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और both between related person, supply of goods और सर्विसेज और बोथ बिटवीन रिलेटेड पर्सन और between distinct person as specified in section 25 in the course of business, in the course of business, तो वो सप्लाई जीएसटी के स्कोप में आ जाएगा और जीएसटी लग जाएगा इवन दो विदाउट कंसिडरेशन। एक बार फिर से रिकनेक्ट करता हूं, अगर आपने रिलेटेड पर्सन को कोई भी फ्री सर्विस दिया, जैसे मैंने एग्जांपल लिया था होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी का, अगर आपने रिलेटेड पर्सन को कोई भी फ्री सर्विस दिया या कोई भी गुड्स दिया विदाउट कंसिडरेशन तो उस पर जीएसटी आएगा। दूसरा एग्जाम्पल, भाई रिलेटेड नहीं, डिस्टिंक्ट पर्सन को भी दिया, distinct person as defined under section 25, 25 में जो सेक्शन डिफाइंड है डिस्टिंक्ट पर्सन, उसको भी आपने, सुनना ध्यान से, उसको भी आपने अगर कोई फ्री गुड सप्लाई किया या सर्विसेज सप्लाई की तो वो उस पर भी जीएसटी आएगा, उस पर भी जीएसटी आएगा, क्योंकि डिस्टिंक्ट पर्सन ये सेपरेट पर्सन माने जाएंगे। आपसे पहला सवाल, क्या पहला सवाल मुझे ये बताइए कि what is a basic difference between related person and distinct person? What is a basic difference between related person या डिस्टिंक्ट पर्सन? बताओ, रिलेटेड पर्सन और डिस्टिंक्ट पर्सन में क्या डिफरेंस है, प्लीज बताओ।
रिलेटेड पर्सन मतलब अगर आपको साइड में लिखना है तो लिख सकते हो। रिलेटेड मतलब separate entity, separate entity but related as per this explanation to section 15। Entity separate है, उसका अलग पैन है, सुनना, उसका अलग पैन है, एंटिटी सेपरेट है, डिफरेंट पैन है, पर वो रिलेटेड है क्योंकि कॉमन डायरेक्टर ऑफिसर है, लीगली रिकॉग्नाइज्ड पार्टनर्स है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय है, एम्प्लॉयर का पैन अलग, एम्प्लॉय का पैन अलग। ओके, कोई थर्ड पर्सन दो, दो एंटिटी को कंट्रोल कर रहा है, कोई ओके एक एंटिटी दूसरे एंटिटी को कंट्रोल कर रही है, दोनों मिला के सेपरेट कंट्रोल कर रही है, रिलेटेड है। ओके, तो वो सेपरेट एंटिटी है, सेपरेट पैन है उसका, बट इस क्राइटेरिया में, रिलेटेड के क्राइटेरिया में आती है। जैसे मेरे वाइफ का पैन अलग है, मेरा पैन अलग है, पर हम रिलेटेड है, मेंबर ऑफ सेम फैमिली है। ओके, ब्रदर सिस्टर का पैन अलग है। इन शॉर्ट रिलेटेड मतलब separate entity having separate PAN. और डिस्टिंक्ट पर्सन यानी क्या? डिस्टिंक्ट पर्सन मतलब same entity same PAN with different registration of GST. Same entity same PAN with different registration of GST. ये बात समझे कि आप? ओके, तो इन शॉर्ट अगर आप रिलेटेड को देते हो फ्री या अपने डिस्टिंक्ट पर्सन को, अपने ही ब्रांच को, अपने ही ब्रांच को फ्री देते हो तो वो सप्लाई माना जाएगा अगर वो ब्रांच सेक्शन 25(4 में सेपरेटली रजिस्टर्ड होगी या फिर वो ब्रांच अनरजिस्टर्ड है और डिफरेंट स्टेट में है, अनरजिस्टर्ड है पर डिफरेंट स्टेट्स में है, ओके, एस्टेब्लिशमेंट है और उसको आपने सप्लाई किया तो वो भी यहाँ पे जीएसटी के स्कोप में आ जाएगा। अब एक एग्जांपल लेता हूं। जब अपने ब्रांच को आप गुड्स देते हो, अपने ब्रांच को जब आप गुड्स देते हो तो वो केस में स्टॉक ट्रांसफर कहा जाता है, और वो स्टॉक ट्रांसफर, सुनना ध्यान से, वो स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी आता है। मतलब अगर मैं अपने पुणे फैक्ट्री से अपने ही ओके सूरत फैक्ट्री को माल भेजता हूं, स्टॉक ट्रांसफर करता हूं, तो स्टॉक ट्रांसफर ये फ्री सप्लाई है और वो स्टॉक ट्रांसफर पे मुझे जीएसटी पे करके स्टॉक ट्रांसफर करना पड़ेगा। ओके, क्यों? क्योंकि मैं डिस्टिंक्ट पर्सन को जो सेपरेटली रजिस्टर्ड है उसको दे रहा हूं। ओके, तो स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी आएगा। दूसरा सर्विसेज, अगर सर्विसेज मैं एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच को दे रहा हूं, एसबीआई की एक ब्रांच जो महाराष्ट्र की है सेपरेटली रजिस्टर्ड है और वही ब्रांच दिल्ली एसबीआई के ब्रांच को सर्विस दे रहा है जो सेपरेटली रजिस्टर्ड है, तो एक ब्रांच दूसरे ब्रांच को अगर सर्विसेज भी देगी तो वो ओके उस पर भी जीएसटी लगाया जाएगा, उस पर भी जीएसटी लगाया जाएगा। ये समझ में आया? तो स्टॉक ट्रांसफर गुड्स का सर्विसेज दी जा रही हो ओके अपने ही ब्रांचेस को जो सेपरेटली रजिस्टर्ड है तो उस पर जीएसटी आएगा। या फिर आपकी पुणे ब्रांच रजिस्टर्ड है और दिल्ली ब्रांच अनरजिस्टर्ड है, क्योंकि वहां से आप टैक्सेबल सप्लाई नहीं करते हो, वहां एग्जाम सप्लाई या नील रहते हो, पर पुणे ब्रांच रजिस्टर्ड है और दिल्ली वाली अनरजिस्टर्ड है, तो ये एक रजिस्टर्ड और वो दूसरी रजिस्टर्ड, ये ओके डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाएंगे। और अगर मैं पुणे से कोई भी गुड्स दिल्ली में भेजता हूं, इवन तो वहां से टैक्सेबल नहीं सप्लाई हो रहा है, पर समझ लो वहां टीवी की जरूरत है, स्टूडेंट आते हैं और स्टूडेंट जो है एड देखते रहते हैं, फैकल्टी क्या है, वी स्मार्ट में विशाल सर के प्रोडक्ट क्या है, ओके नोट्स क्या है, और वहां टीवी की जरूरत है। पुणे में दो टीवी एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है और यहां से टीवी मैंने दिल्ली भेज दिया, तो ऐसे केस में ये टीवी ओके डिस्टिंक्ट पर्सन में ट्रांसफर हुआ माना जाएगा, सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा। गुड्स मतलब any kind of movable property other than money और actionable, other than money और securities but includes actionable claim और ग्रोइंग क्रॉप्स एंड एक्सेट्रा। तो टीवी अगर मैंने यहां से दिल्ली भेजा, ओके इवन तो मैंने अनरजिस्टर्ड को भेजा, पर पुणे ब्रांच रजिस्टर्ड है, वहां जीएसटी देना पड़ेगा। अगर बात समझ में आई होगी ओके तो कहेगा यस सर समझ में आ गई है। <clears throat> तो आप डिस्टिंक्ट पर्सन में भी भेजते हो तो आपका सप्लाई पे जीएसटी आएगा। ओके, तो कल, कल के एग्जाम्पल को अगर मैं लूं, <coughs> कल के एग्जाम्पल में मैंने क्या लिया था कि पुणे में होल्डिंग कंपनी थी, होल्डिंग कंपनी थी और, अ, बेंगलोर में सब्सिडरी थी, तो वो तो सेपरेट एंटिटी हुई, वो रिलेटेड में आ गया और यहाँ के एम्प्लॉय उधर भेजे थे। चलो वो सब्सिडरी नहीं होती, पुणे, पुणे में कंपनी होती और उनकी ही ब्रांच, सुनना ध्यान से, उनकी ही ब्रांच बैंगलोर में होती अंडर सेम पैन। एग्जाम्पल को मैं बदलता हूं, उनकी ही ब्रांच बैंगलोर में होती, सेम पैन, स्टेट बदल गया, बैंगलोर का सेपरेट रजिस्ट्रेशन हो, तो यहां से अगर एम्प्लॉय उनके ही ब्रांच में जाते, अरे बाप रे ट्रिमेंडस इंप्लीकेशन है, समझ में आया क्या आपको? अगर कंपनी एक ही है भाई, कंपनी के एम्प्लॉय एक ही है, पर पुणे से, पुणे ब्रांच से अगर एम्प्लॉय उनके बैंगलोर ब्रांच को जाते तो भी जीएसटी लग जाता, क्योंकि एक ब्रांच ने, एक रजिस्टर ब्रांच ने दूसरे रजिस्टर ब्रांच को सर्विस दी, ये माना जाता और जीएसटी जाता। ये बहुत से लोगों को नहीं पता है, क्योंकि बहुत से लोग क्या कहते हैं, अरे कंपनी का एम्प्लॉय है, ओके, और अंडर सेम पैन आता है, वो यहाँ है कि वहां है, मेरी ब्रांच है। नहीं भाई, यहाँ के एम्प्लॉय तुम्हारे बैंगलोर ब्रांच में चले जाते हैं, दूसरे स्टेट के ब्रांच में चले जाते हैं, तो डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट डीडीपी में आ जाते हो। डीडीपी मतलब डीम डिस्टिंक्ट पर्सन, डीडीपी में आ जाते हो और वहां जीएसटी के इंप्लीकेशन आते हैं। समझा होगा ओके। तो ये ब्रांच का भी टाइप करो अगर आपको अच्छे से समझ में आया होगा तो। ये बहुत से लोगों को पता नहीं है कि वो क्या समझते हैं कि कंपनी का ही एम्प्लॉय है, ओके दे दो, नहीं, ओके ये बात समझना। चलो ये था। अब प्रोविजो भी लेते हैं, ये कॉन्सेप्ट को यहाँ पे और थोड़ा एनालाइज करते हैं, पर नो डाउट ये जो भी ट्रांसफर होना चाहिए in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए, ठीक है। ये हमने डीम डिस्टिंक्ट पर्सन देखा, फैमिली की डेफिनेशन, नीचे आ जाते हैं, नीचे आ जाते हैं। हाँ, एक कॉन्सेप्ट और ले लेता हूँ। ये section explanation to explanation 1 to section 8 of IGST act, ये भी ले लेता हूँ। और ये क्या कहता है ये बता देता हूँ। ये कहता है, अभी तो हम क्या देख रहे थे, सेम स्टेट डिफरेंट स्टेट। ये कहता है establishment of same entity shall be considered as establishment of distinct person where person has establishment in India and other establishment outside India. मतलब क्या, ओके, अगर एसबीआई की ब्रांच इंडिया में है और एसबीआई की ब्रांच दुबई में है तो ये भी डीडीपी माने जाएंगे, ये डीडीपी माने जाएंगे, डीम डिस्टिंक्ट पर्सन। डीडीपी मतलब डीम डिस्टिंक्ट पर्सन, सेक्शन 25 सेक्शन 8, तो ये भी डीडीपी माने जाएंगे। भाई हमने जब हमारे स्टेट का नहीं छोड़ा तो कंट्री का कहाँ छोड़ेंगे? वो तो दूसरे कंट्री में, हम तो दूसरे स्टेट में भी डीडीपी बोल देते हैं, तो वो दूसरे कंट्री में। तो ये था रिगार्डिंग टू यहाँ पे डीडीपी कंसेप्ट। चलिए अब डिस्कशन को थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ। हाँ, अब दोस्तों यहाँ पे <clears throat> एग्जाम्पल लेते हैं। मेरी फैक्ट्री है महाराष्ट्र में, डेपो है, मेरा ही डेपो है, मेरी ब्रांच है गोवा में, वेयर हाउस है यूपी में। तो एग्जाम्पल लेते हैं Maharashtra MP, sorry warehouse MP में ले लेते हैं और डेपो गोवा में ले लेते हैं, डेपो गोवा में ले लेते हैं। तो महाराष्ट्र में सुनिए ध्यान से, पहले तो मुझे बताओ कि मेरा अलग अलग स्टेट में मेरे प्लेस ऑफ बिजनेस है जहां से मैं टैक्सेबल सप्लाई करता हूँ, और वेयर हाउस भी आपका प्लेस ऑफ बिजनेस माना जाता है। ओके, और प्लेस ऑफ बिजनेस की डेफिनेशन में आता है, मैं आगे कवर करूंगा, अभी मान लो मैं बोल रहा हूँ इसलिए मान लो। तो वेयर हाउस अगर आपका प्लेस ऑफ बिजनेस माना जा रहा है, सुनो, वेयर हाउस अगर आपका प्लेस ऑफ बिजनेस माना जा रहा है तो मुझे ये बताइए कि क्या इसके ऊपर जीएसटी आएगा? सॉरी, पहले तो मुझे बताओ क्या सबके सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेने पड़ेंगे क्या? मुझे सबके सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेने पड़ेंगे क्या? यस, लिख दो यहाँ पे, डायग्राम में लिख दो, यहाँ पे सेपरेट रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे भी separate registration. Warehouse place of business में आता है बेटा, और यहाँ पे भी ये तो मेरा पॉइंट ऑफ सेल ही है, तो सेपरेट रजिस्ट्रेशन। मुझे यहाँ तीनों केस में सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेने पड़ेंगे। डन, चलो ये डिस्कशन हो गया। अगर मैं सेपरेट रजिस्ट्रेशन ले रहा हूँ तो क्या ये डीडीपी बोले जाएंगे क्या? यस, ये डीडीपी बोले जाएंगे। डीडीपी मतलब आप डिस्टिंक्ट पर्सन भी कह सकते हो और डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन भी कह सकते हो। नॉर्मल लैंग्वेज में इसको डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन बोला जाता है। ओके, ये भी डीडीपी हो गया और ये भी डीडीपी हो गया। चलो, अगर ये डीडीपी हो गया बेटा तो मुझे ये बताइए, अगर ये डीडीपी हो गया तो इनकी लाइबिलिटी कैसे आएगी? ये बताओ कि इनकी लाइबिलिटी कैसे आएगी। अब सवाल है, मैं गुड्स सप्लाई कर रहा हूँ, स्टॉक ट्रांसफर। ओके, मैं यहाँ पे स्टॉक ट्रांसफर कर रहा हूँ। अब ये स्टॉक ट्रांसफर जो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, इसको लिखो यहाँ पे stock transfer, stock transfer without consideration. पहले तो ये डीडीपी हो गए, फिर मैं स्टॉक ट्रांसफर कर रहा हूँ। सो दोस्तों, मैं जो ये स्टॉक ट्रांसफर कर रहा हूँ, मुझे बताना प्लीज, स्टॉक ट्रांसफर कर रहा हूँ, क्या para two, para two of schedule one of section seven one C में क्या ये स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी आएगा क्या? यस, क्योंकि वो कहता है supply of goods between distinct person, ये जीएसटी के स्कोप में आएगा, सप्लाई बोला जाएगा। अगर यहां जगह है तो यहां लिख लो, या फिर आपके नोट्स में मैंने नीचे जगह दी है तो यहां एरो करके आप नीचे भी लिख सकते हो, एरो करके आप नीचे भी लिख सकते हो, नीचे जगह दी है वहां लिखो। ओके, ऊपर जगह होगी तो ऊपर लिखो, नहीं तो एरो करके नीचे लिखो और लिखो टाइटल देना स्टॉक ट्रांसफर।
Stock transfer, okay, DDP हो गया स्टॉक ट्रांसफर, उसमें लिखो वन, उसमें लिखना one, it is treated as supply, it is treated as supply, it is treated as supply under para two of, okay, para two of schedule one, para two of schedule one. अगर आपको और डिटेल में जाना है तो section seven one C, para two of schedule one of section seven one C. दूसरा, दूसरा आपका एक सवाल होगा कि सर फिर ये जो स्टॉक ट्रांसफर होगा, ये स्टॉक ट्रांसफर जब होगा तो इसके लिए इनवॉइस कैसे बनेगा, इसके लिए इनवॉइस कैसे बनेगा? क्या चालान में होगी ये स्टॉक ट्रांसफर, चालान में होगा या फिर <clears throat> इसके लिए टैक्स इनवॉइस बनेगा? तो लिखो second, removal, removal is under, is under tax invoice, is under tax invoice. ख्याल रहे यह चालान नहीं बनेगी, ये स्टॉक ट्रांसफर टैक्स इनवॉइस में होगा। अगर आप ई इनवॉइस में आते हो तो इनवॉइस भी बनाना पड़ेगा। Removal under tax invoice and e-way bill भी बनेगा, गुड्स है इसलिए ई वे बिल भी बनेगा। Okay, removal under tax invoice and e-way bill. एक चीज समझ लो, जहाँ सप्लाई है फिर वो सेवन वन ए का हो, सेवन वन बी का हो या सेवन वन सी का हो, जहाँ सप्लाई है वहाँ टैक्स इनवॉइस ही बनता है। अब आपका सवाल होगा कि सर जब टैक्स इनवॉइस बनेगा तो उसमें तो प्राइस नहीं होगी क्योंकि ये तो स्टॉक ट्रांसफर है। तो आपका टैक्स इनवॉइस कुछ ऐसा दिखेगा, अगर आपको नॉलेज के लिए जानना है, बनेगा टैक्स इनवॉइस, टैक्स इनवॉइस के सारे कंटेंट उसके अंदर आएँगे, टैक्स इनवॉइस के सारे कंटेंट आएँगे, प्राइस, प्राइस आएगी नील, प्राइस क्योंकि स्टॉक ट्रांसफर है, आप ब्रैकेट में लिखोगे स्टॉक ट्रांसफर। ओके, दूसरा, जब जीएसटी निकालोगे तो जीएसटी के लिए, जीएसटी के लिए टैक्सेबल वैल्यू आपको लिखनी पड़ेगी। अज्यूम करो टैक्सेबल वैल्यू एक लाख रुपए, तो जीएसटी के लिए लिखनी पड़ेगी आपको, आपको वैसे कलेक्ट नहीं करना है क्योंकि ये स्टॉक ट्रांसफर है। ओके, पर जीएसटी के लिए आपको टैक्सेबल वैल्यू बिल में लिखनी पड़ेगी और वो एटीन थाउजेंड आपके ऊपर जीएसटी आएगा। आई होप आपको समझा होगा। तो यह बनेगा टैक्स इनवॉइस ही और ई वे बिल ही। ओके, और उसके अंडर में ये रिमूव किया जाएगा, स्वाहा। ओके, समझ में आया तो स्वाहा। ओके, अब मुझे ये बताइए, ये तो हुआ वेयर हाउस को मैं लेके जा रहा हूं ऐसे प्रीमाइसेस पे जो अदर स्टेट में। सर यही वेयर हाउस अगर महाराष्ट्र में ही होता, सुनना, यही वेयर हाउस अगर महाराष्ट्र में होता, पर अगर मैं सेपरेट रजिस्ट्रेशन लेता तो, अगर होता और लेता तो वो सेपरेट रजिस्ट्रेशन डिस्टिंक्ट पर्सन हो गया, तो फिर वो भी वहाँ पे भी जीएसटी आ जाता। सिर्फ ऐसा होता कि यहाँ आईजीएसटी लगेगा, ओके, यहाँ आईजीएसटी लगेगा, वहाँ सीजीएसटी और एसजीएसटी लगता, तो ये केस में कौन सा टैक्स लगेगा? आईजीएसटी, आईजीएसटी पेबल होगा।
ओके, क्योंकि दूसरे स्टेट में जा रहा है। लेकिन अगर सेम स्टेट होता तो सीजीएसटी एसजीएसटी लगता। डन। उसके बाद में नेक्स्ट, उसके बाद में नेक्स्ट ये पे है, ये बताओ इसका क्या होगा? ये जो डेपो को जा रहा है गोवा पे, इसका क्या होगा बेचने के लिए? ये भी डीडीपी में जा रहा है। भाई मैं आपको कहूँ क्या दूसरे स्टेट में वो रजिस्टर्ड हो या ना हो, हमने 25 फाइव पढ़ लिया। जब भी आपका कोई गुड्स फ्री आपके ही ब्रांच को जाएगा दूसरे स्टेट में, रजिस्टर्ड हो तो भी डीडीपी, अनरजिस्टर्ड हो डिफरेंट स्टेट का तो भी डीडीपी बोला जाता है। तो दूसरे स्टेट में जा रहा है तो आना ही है आपको, मैं कंफर्म बता दूं। फिर वो रजिस्टर्ड हो या ना हो, रजिस्टर्ड होगा तो भी डीडीपी 25 फोर का, अनरजिस्टर्ड होगा तो भी डीडीपी 25 फाइव का। तो ऐसे केस में सेम सेम चीजें एक बार लिखो, तीन पॉइंट्स, एक तो यहां पे लिखो, अगर जगह नहीं होगी तो नीचे एरो करके जगह दी है वहां पे लिखो, ओके, नीचे एरो करके जगह दी है वहां पे लिखो। सेम ये भी स्टॉक ट्रांसफर है, ये भी स्टॉक ट्रांसफर है। और पहला point, it is treated as supply under para one of schedule one, it is treated as supply under para one of schedule one, section seven one C. Removal is under tax invoice and e-way bill. Removal is under tax invoice and e-way bill. And third, IGST is payable. Third, IGST is payable. Done. आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट नेक्स्ट अगर हम देखें तो सर ये बताइए कि क्या ये पैरा टू सिर्फ गुड्स को अप्लीकेबल है? नहीं भाई, ये सर्विस को भी अप्लीकेबल है। ओके, अब समझ लो, ओके, सर्विस का मतलब वी स्मार्ट, यहां लिख देना V smart under same PAN, under same PAN, V smart under same PAN. Okay, उनकी कोचिंग इंस्टीट्यूट महाराष्ट्र में ही है और वी स्मार्ट की ग्रोसरी शॉप भी है, स्टेशनरी शॉप भी है, सब तरफ वी स्मार्ट वी स्मार्ट दिख रहा है। Grocery shop V smart, student okay stationery shop में जाएगा वी स्मार्ट, ग्रोसरी शॉप में जाएगा वी स्मार्ट, मेस में जाएगा वी स्मार्ट, ओके हॉस्टल में जाएगा वी स्मार्ट। <laughs> एग्जाम्पल ले रहा हूँ, तो वी स्मार्ट की ग्रोसरी शॉप है। अब समझ लो दोनों सेपरेटली रजिस्ट्रेशन है। क्या मैं एक स्टेट में सेपरेट रजिस्ट्रेशन ले सकता हूँ? यस, मैं दोनों का सेपरेट रजिस्ट्रेशन ले रहा हूँ। अगर मैं दोनों का सेपरेट रजिस्ट्रेशन ले रहा हूं तो क्या वो डीडीपी कहलाए जाएगी? यस। अगर सेम स्टेट में भी हो गए और दोनों का सेपरेट रजिस्ट्रेशन ले रहा होगा तो डीडीपी कहलाए जाएंगे। अगर <clears throat> यहां पे वी स्मार्ट कोई सर्विसेज अगर अपने ही ब्रांच को दे रहा है, okay, supply of services, supply of services अपने ही ब्रांच को दे रहा है भाई, अगर वो लिखो लिखो ये सब लिखना डायग्राम पे, अगर अपने ही ब्रांच को सर्विसेज दे रहा है, ये समझा क्या? तो हाँ, तो ऐसे केस में इसका इंप्लीकेशन क्या होगा? यहां लिखो या नीचे एरो करके जगह दिए वहां लिखो। अगेन पहला पॉइंट, ओके, और ये फ्री दे रहा है, फ्री सर्विसेज है, विदाउट कंसिडरेशन है, अपने ही ब्रांच को है, ओन ब्रांच को है, own branch under same PAN.
Okay, under same PAN services दे रहा है। तो अब यहाँ पे लिखो पहला, पहला point, yes it is treated as supply of service, it is treated as supply of service in para 2 of schedule 1, <clears throat> supply of service in para 2 of schedule 1। दूसरा, दूसरा यहाँ पे removal under tax invoice, e-way bill मत लिखना, सर्विस में ई वे बिल नहीं रहता, ई वे बिल सिर्फ गुड्स में होता है, यहाँ सर्विस दी गई। Okay, supply of service under SOS, supply of service मतलब SOS under tax invoice, SOS under tax invoice. और next third point, next third point वहां लिखो, it is an intrastate supply, it is an intrastate supply, hence CGST and SGST is payable, hence CGST and SGST is payable. Done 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 done. Triple D type करो अगर समझा होगा तो, हम्म, ट्रिपल डी टाइप करो समझा होगा तो। ओके, डन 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 डन। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे डायग्राम पे लिखना स्मॉल हैंडराइटिंग में, तीनों establishment under same PAN, okay under same PAN same state में, पहले तो ऊपर लिख दो all establishment under same PAN, all establishment under same PAN, ठीक है। अब ये जो ऑल एस्टेब्लिशमेंट है अंडर सेम पैन, पर ये बंदे ने क्या करवाया, इसका सेपरेट रजिस्ट्रेशन लिया, इसका सेपरेट रजिस्ट्रेशन लिया, ठीक है, पर इनका कॉमन रजिस्ट्रेशन लिया, फैक्ट्री और डेपो का कॉमन रजिस्ट्रेशन है, कॉमन रजिस्ट्रेशन है। क्या ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आ, जैसे we smart की 25 ब्रांचेस है महाराष्ट्र में, उसमें से ऐसा कर सकता हूँ कि 20 अलग 5 अलग, ऐसा मैं कर सकता हूँ। बस इतना करना क्या है मुझे, रजिस्ट्रेशन करते वक्त जब मैं रजिस्ट्रेशन करता हूँ तो प्रिंसिपल और उसके अंडर एडिशनल 20 ब्रांचेस, दूसरा रजिस्ट्रेशन प्रिंसिपल उसके अंडर एडिशनल 4 ब्रांचेस, मैं ऐसा सेपरेट कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये कॉमन रजिस्ट्रेशन में है और ये सेपरेट रजिस्ट्रेशन में है। तो सबसे पहला क्वेश्चन, क्या ये फैक्ट्री और ये जो आपका स्टोर है, ये स्टोर है, क्या ये डीडीपी माने जाएंगे? यस, डीडीपी माने जाएंगे, पर ये कॉमन है, ये डीडीपी नहीं माना जाएगा। ओके, नॉट अ डीडीपी, क्योंकि common register, not a DDP, ठीक है, ये डीडीपी नहीं है। डीडीपी मतलब क्या भाई साहब? डीडीपी मतलब डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन। अब मेरा सवाल आपसे क्या है भाई साहब, ये जो है मेरा फैक्ट्री से माल स्टोर में जा रहा है जो सेपरेटली रजिस्टर्ड है, इसका क्या होगा? ये जो स्टॉक ट्रांसफर है इसका क्या होगा? वहीं लिख लो, स्टॉक ट्रांसफर है इसका क्या होगा? वही होगा जो हमने ऊपर लिखा, वही होगा जो हमने ऊपर लिखा। क्या? तो लिखो वहां पे, पहला it is treated as supply as per para two, para two, removal under tax invoice and e-way bill, e-way bill भी बनेगा। एंड थर्ड सीजीएसटी, क्योंकि इंट्रा है, CGST and SGST is payable, CGST and SGST is payable. समझा कि नहीं समझा? CGST and SGST is payable. भाई साहब ये तो समझ में आ गया, इसका क्या होगा रे कालिया? ये जो स्टॉक ट्रांसफर है, ये जो स्टॉक ट्रांसफर है इसका क्या होगा रे कालिया? ओके बताए बताए ये स्टॉक ट्रांसफर का क्या होगा? अब तो मजा आएगा, अब तो मजा आएगा। <laughs> इसका क्या होगा? क्या करूं इसका? क्योंकि ये डीडीपी नहीं है, ये दोनों का कॉमन रजिस्ट्रेशन है, सेम स्टेट में है। कोई बताएगा? तो पहला लिखो, रेड पेन होगा तो वो यूज करना, it is not treated as supply, ये सप्लाई नहीं होएगा। अब सप्लाई ही नहीं है तो रिमूवल टैक्स इनवॉइस में होगा क्या? ना, रिमूवल चालान में होगा। Removal is under, removal is under stock transfer challan, जो रूल 55 में बनाई जाती है, रूल 55 में आगे पड़ा होगा, स्टॉक ट्रांसफर चालान में होगा। हाँ, क्या ईवे बिल बनेगा? यस, ईवे बिल बनाना पड़ता है, क्योंकि ईवे बिल आपका सप्लाई हो या ना हो वो गुड्स का बनता है। लिख लो, need to prepare e-way bill, e-way bill आपको बनाना पड़ता है, no need to prepare e-way bill And last, no GST is payable. आपको कोई भी जीएसटी पे करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ई वे बिल जब पढ़ेंगे तो <coughs> उसको 50 किलोमीटर वाला कंडीशंस वगैरह है वो बाद में ई वे बिल में देखेंगे। अभी नहीं 50 किलोमीटर, एक पूना में एक नागपुर में है, तो फिर क्या करेंगे, तो वो जाने दो अभी उसको। अभी ई वे बिल बनाना पड़ेगा subject to some restriction. Done, okay. I hope आपको क्लैरिटी तो आ गई होगी। चलो अब जो मैंने ऊपर एक्सप्लेन किया पढ़ लेते हैं। Common business practice. It is a common business practice to transfer the goods or services among different units of same legal entity. Example include distributing factory manufactured samples to branches, transferring of, uh, goods from factory to depot, showroom, and providing services between branches of same entity. ठीक है। Classification as a supply under GST. Supply कब बोला जाएगा? Under GST, these intra entity transfer, even if conducted without consideration, qualifies as a supply when they involve different location of same legal entity with separate GST registration. अगर उनका separate GST registration होगा, और they involve establishment of distinct person जो ऊपर हमने देखा, या फिर वो distinct person में आता होगा जो ऊपर डिफाइन किया गया है। Treatment of self supplies. These transactions are termed as self supplies and are subject to GST even if no amount is charged as long as they meet the criteria mentioned above. इसको कभी-कभी सेल्फ सप्लाई भी बोलता है, अपने आप को ही अपनी ब्रांच को सप्लाई करना, एक हाथ से ओके ये पेन एक हाथ से दूसरे हाथ में शिफ्ट कर दिया। अगर ये दो हाथ सेपरेटली रजिस्टर्ड हो गए, क्योंकि पेन तो एक ही है, पर ये दो हाथ अगर सेपरेटली रजिस्टर्ड हो गए तो वो सिचुएशन में ओके जीएसटी आएगा, इस पेन पर जीएसटी आएगा। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, नीचे मैंने दिया एनालिसिस, ये आप रीड कर सकते हो। ओके, यहाँ पे तो हमने ये पूरा कॉन्सेप्ट डीम डिस्टिंक्ट पर्सन का यहाँ पे डिटेल में डिस्कस किया। चलो आपको एक मिडास टच देता हूँ, पर ये टच देने के पहले जीएसटी का एक चीज आपको मैं कह रहा हूँ कि जो मैं बोलूँगा, एक जगह जो मैं बोलूँगा वो मान लेना बस, ठीक है। एक जगह जो मैं बोलूँगा वो मान लेना, डन। तो आपको ओवरऑल थीम समझ में आएगी। और वो क्या, एक मिनट ना, अब आपको मिडास टच देता हूं, वो क्या, पूरा प्रोसेस समझ लेना, इससे कुछ नई बातें आप सीखोगे जो मैंने अभी समझाया कि पैरा टू में स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी क्यों लाया। मैं हिस्ट्री बताता हूँ। एक जुलाई 2017 को जब जीएसटी की ये प्रोविजन लोगों ने पढ़ी तो सब लोग नाराज हो गए, ये क्या बात है यार, स्टॉक ट्रांसफर पे आप जीएसटी लगा रहे हो, प्रैक्टिकली जाते हैं, स्टॉक ट्रांसफर पे आप जीएसटी लगा रहे हो। बड़ी बड़ी कंपनीज फाइनेंस मिनिस्टर के पास, अरुण जेटली जी के पास गई, उन्होंने कहा कि सर बात को समझिए, सैमसंग कंपनी है, एलजी है, अब सारी बड़ी कंपनीज, हम स्टॉक ट्रांसफर कंटिन्यूस करते हैं सर, करोड़्स में करते हैं, और करोड़्स में जब स्टॉक ट्रांसफर होता है हमारी ब्रांचेस को, वेयर हाउस को, डेपो को आप जीएसटी लगा रहे हो, जीएसटी में हमारा करोड़्स का पैसा अटक जाता है। ठीक है, आगे क्रेडिट मिल जाएगा वो बात अलग है, पर पैसा तो अटक गया ना, वर्किंग कैपिटल अलग अटक गया ना। स्टॉक ट्रांसफर पे आप हटाओ, जीएसटी हटाओ, लेकिन गवर्नमेंट ने आज तक नहीं हटाया। पैरा टू आज भी है, कोई भी कंपनी करोड़्स का माल स्टॉक ट्रांसफर, और बड़ी बड़ी कंपनी पूरे इंडिया में स्टॉक ट्रांसफर करती है यार, करोड़्स का माल स्टॉक ट्रांसफर करती है, फैक्ट्री सेटअप होती है महाराष्ट्र में, गुजरात में या कोई स्टेट में, और पूरे इंडिया को डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो तभी जीएसटी आ जाएगा। ये एक ड्रॉबैक है स्टॉक ट्रांसफर का, आज तो सेटल हो गया, लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया, पर तब बहुत अपोज हुआ था स्टॉक ट्रांसफर को। बताता हूँ मैकेनिज्म कैसे चलता है, एक मिडास टच लेते हैं, समझ लो एक्स वाई जेड की एक ब्रांच महाराष्ट्र में, दूसरी ब्रांच गुजरात में है, ओके ब्रांच टू गुजरात में, जो ब्रांच महाराष्ट्र में वहां अज्यूम करना गुड्स परचेस किया, और जो गुड्स परचेस किया वहां पे लोकल परचेस किया, स्टेप बाय स्टेप चलना, अब कोई क्वेश्चन नहीं। लो, ओके आपने लोकल परचेस किया, लोकल परचेस किया मतलब महाराष्ट्र से ही परचेस किया, वैल्यू एक lakh, C G S T nine thousand, S G S T nine thousand, done. अब ये जो है ये नाइन थाउजेंड और नाइन थाउजेंड ये जीएसटी उसके ऊपर लगा, आपने इसके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में क्रेडिट ले लिए, आपके जीएसटीआर टू बी में आ गया। टू बी आने, टू बी में आने के बाद आपने इस ब्रांच जो सेपरेटली रजिस्टर्ड है यहाँ आपने क्रेडिट ले लिया, ठीक है। अब वो जो स्टॉक, वो जो स्टॉक महाराष्ट्र ब्रांच में पड़ा हुआ था वहां से अब डिसाइड किया कि अपनी ही ब्रांच गुजरात में शिफ्ट कर दो, या उससे बना हुआ फिनिश गुड्स स्टॉक ट्रांसफर करो, या एज सच वो गुजरात में शिफ्ट कर दो। स्टॉक गुजरात में शॉर्ट हो रहा है, हमारी ब्रांच है भाई, हमारा ही बिजनेस है, एक्स वाई जेड का ही है, अंडर सेम पैन है, पर गुजरात में होने की वजह से वो सेपरेटली रजिस्टर्ड है। अब यहां पे गवर्नमेंट चाहती क्या है, पीछे मैं आपको बैकग्राउंड कि पैरा टू में स्टॉक ट्रांसफर जीएसटी में क्यों लाया, गवर्नमेंट चाहती क्या है, गवर्नमेंट ये चाहती है कि <clears throat> अब होगा क्या, सुनना, सोचना, समझना, होगा क्या, इसके क्रेडिट सीजीएसटी के, और ये जो एसजीएसटी है ये महाराष्ट्र का एसजीएसटी है, ये महाराष्ट्र का एसजीएसटी है, ठीक है, जो लग के आया है। अब अगर स्टॉक ट्रांसफर हो जाए और इसके ऊपर जीएसटी ना लगे, सुनना, स्टॉक ट्रांसफर हो जाए जीएसटी ना लगे तो इंडस्ट्री तो खुश हो जाएगी, मजा आ गया मजा आ गया, स्टॉक ट्रांसफर में जीएसटी लग ही नहीं रहा है, मजा आ गया मजा आ गया, इंडस्ट्री तो खुश हो जाएगी। लेकिन गवर्नमेंट को क्या प्रॉब्लम जाएगा, ये स्टॉक यहां चले गया, अब ये स्टॉक जब यहां चले गया और यहां गुजरात में बेचा गया, गुजरात में बेचा गया तो गड़बड़ क्या होगी? गड़बड़ भाई ये होगी कि गुजरात के डेस्टिनेशन पे बेचने की वजह से वहां जब इंट्रा सेल होगी तो वहां इंट्रा सेल में सीजीएसटी लगेगा और एसजीएसटी गुजरात का लगेगा, एसजीएसटी गुजरात का लगेगा। यहां तक समझा गया? यहां तक समझा होगा तो जी टाइप करो। ये क्योंकि वहां जाने के बाद सेल हुआ, उस डेस्टिनेशन पे सेल हुआ, तो वहां का गुजरात इंट्रा स्टेट सेल हुआ, ओके, तो वो केस में गुजरात का एसजीएसटी लग जाएगा। ओके, अब यहां देखो, सुनो, अब गड़बड़ क्या होगी, कंपनी बोलेगी ठीक है भाई हमने परचेस किया, हमारे क्रेडिट लेजर में महाराष्ट्र में बैलेंस पड़ा हुआ है, ओके, सीजीएसटी और एसजीएसटी का हमारे परचेसेस पे, और हमने माल जाके बेचा गुजरात में। अब गुजरात में जो आके तो गुजरात में हमें सीजीएसटी और एसजीएसटी लगा, तो हमारा आउटपुट टैक्स सीजीएसटी और एसजीएसटी गुजरात का है और हमारा इनपुट टैक्स महाराष्ट्र में पड़ा हुआ है, तो हमें महाराष्ट्र के इनपुट टैक्स के क्रेडिट गुजरात में दे दो, क्योंकि आउटपुट बीच में तो टैक्स लगा ही नहीं, बीच में तो टैक्स लगा ही नहीं, चेन यहां पे बिना टैक्स के गई। और ओके, सिचुएशन क्या हो गई, सिचुएशन मैंने वहां पे सिचुएशन को समझना, सिचुएशन क्या हो गई, सिचुएशन ये हुई कि मैंने यहां पे टैक्स दिया और यहां मेरा क्रेडिट पड़ा हुआ है, टैक्स यहां पे दिया, क्रेडिट यहां पड़ा हुआ है, तो भाई साहब इसके क्रेडिट मुझे इसके अगेंस्ट में दे दे। गवर्नमेंट कहती है ऐसा हो नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? रीजन ये है कि ये जो एसजीएसटी का पैसा महाराष्ट्र ने लिया हुआ है, महाराष्ट्र ने लिया हुआ है, और ये रेवेन्यू गुजरात का है। गुजरात अगर उसका क्रेडिट दे दे, सुनना, गुजरात अगर उसका क्रेडिट दे दे तो पैसा गटका महाराष्ट्र ने और अटका गुजरात का, क्योंकि गुजरात का रेवेन्यू कम हो जाएगा, स्पेशली एसजीएसटी का। सीजीएसटी का फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन एसजीएसटी का फर्क पड़ जाता है। यानी इमेजिन करो, ओके, पैसा गटका महाराष्ट्र ने, जब उसके ऊपर जीएसटी लगा तो महाराष्ट्र ने लिया होगा, और क्रेडिट दे रहा गुजरात, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। सिचुएशन समझिए क्या, सिचुएशन समझोगी तो पी दिखो, पी लिखो, पी प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। क्यों? स्पेशली एसजीएसटी का, क्योंकि दोनों डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। तो भाई साहब क्रेडिट नहीं देगा गुजरात, और गुजरात एसजीएसटी का क्रेडिट नहीं, चलो सेंट्रल का मैनेज भी हो जाए, ओके, पर गुजरात नहीं देगा। इन सिंपल वर्ड आपको मैं ये कहना चाहता हूं कि एक स्टेट के, एक स्टेट के इंट्रा स्टेट के सीजीएसटी और एसजीएसटी दूसरे स्टेट के सीजीएसटी और एसजीएसटी में क्रेडिट नहीं मिलते हैं, नहीं मिलते हैं, नहीं मिलते हैं, सीजीएसटी के भी नहीं मिलते हैं।
ओके, सेंट्रल वाला, सेंट्रल वाले दे सकते थे, लेकिन सेंट्रल वालों ने भी कहा नहीं नहीं, नहीं, स्टेट स्टेट अलग रखो। ओके, तो ये स्टेट में लगा हुआ सीजीएसटी एसजीएसटी का क्रेडिट दूसरे स्टेट के सीजीएसटी एसजीएसटी में आप नहीं ले सकते। मन को मना लो, ये मिडास टच है जो मैं आपको दे रहा हूं, मन को मना लो। तो ऐसे केस में यहां पे अब गवर्नमेंट डर गई, गवर्नमेंट डर गई कि स्टॉक ट्रांसफर तो होते ही है, कॉमन बिजनेस प्रैक्टिस है, और अगर ऐसे केस में यहां लिया हुआ क्रेडिट यहां नहीं मिला, नहीं मिलेगा तो स्टॉक ट्रांसफर तो आईटीसी चेन ब्रेक कर देगा, आईटीसी चेन ब्रेक कर देगा मतलब डबल टैक्सेशन इफेक्ट आ जाएगा, डबल टैक्सेशन इफेक्ट आ जाएगा। इसलिए गवर्नमेंट ने, सुनना, इसलिए गवर्नमेंट ने ओके स्टॉक ट्रांसफर पैरा टू में लाया, और पैरा टू में लाके उसके ऊपर ओके जीएसटी के कम लायबिलिटी लाई, और जीएसटी की लायबिलिटी ये लाई, सुनना ध्यान से, लायबिलिटी ये लाई कि अगर आप स्टॉक ट्रांसफर करोगे तो सेवन वन सी पैरा टू में ये सप्लाई बोला जाएगा, उसके ऊपर आईजीएसटी लगेगा, और गवर्नमेंट जो आईजीएसटी कलेक्ट करेगी, अब देख सुनना यहां पे, इस पे जो गवर्नमेंट आईजीएसटी कलेक्ट करेगी, हम्म, इसके ऊपर गवर्नमेंट आईजीएसटी कलेक्ट करेगी, और ये आईजीएसटी सेंट्रल कलेक्ट करेगी, और ये आईजीएसटी का पैसा सेंट्रल गुजरात को देती है, डेस्टिनेशन स्टेट को देती है फिफ्टी परसेंट। ओके, यानी हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि गवर्नमेंट ओके इस पे टैक्स लगाएगी, सुनना, इस पे टैक्स लगाएगी, आईजीएसटी लगाएगी, समझ लो वैल्यू हम उतनी लेके चलते हैं एक लाख, एक लाख वैल्यू लेके चलते हैं, और हमने उतनी, क्योंकि अपनी ब्रांच को जा रहा है तो उतनी वैल्यू पे उतनी वैल्यू डिटरमाइन हुई, तो आईजीएसटी इस पे लगाया जाएगा, सेंट्रल उसका पैसा कलेक्ट करेगी और उसका फिफ्टी परसेंट गुजरात को देगी, सो दैट गुजरात आगे उस आईजीएसटी का क्रेडिट दे सके। क्यों? क्योंकि जो आईजीएसटी कलेक्ट हुआ वो गुजरात को मिला फिफ्टी परसेंट, इसलिए आईजीएसटी का फिफ्टी परसेंट रेवेन्यू सेलर स्टेट को नहीं जाता है, आईजीएसटी का फिफ्टी परसेंट रेवेन्यू बायर स्टेट को जाता है। इसलिए आपका प्लेस ऑफ सप्लाई बहुत जरूरी है, क्योंकि इनवॉइस में आपने जो प्लेस ऑफ सप्लाई लिखा आईजीएसटी के बिल में, ओके, वो आईजीएसटी का फिफ्टी परसेंट उस प्लेस को जाता है जो आपने पीओएस लिखा हुआ है, प्लेस ऑफ सप्लाई लिखा है। इसलिए प्लेस ऑफ सप्लाई क्लासिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये पॉइंट समझा क्या? तो अगर इसके ऊपर यहाँ पे आईजीएसटी अज्यूम करते हैं अठारह हजार निकला, अठारह हजार निकला, कहां से एटीन थाउजेंड आया? क्योंकि हमने स्टॉक की वैल्यू उतनी ली वन लाख, वन लाख इंटू एटीन परसेंट, तो इसमें से नाइन थाउजेंड सेंट्रल खुद रखेगी, ओके नाइन थाउजेंड खुद रखेगी और नाइन थाउजेंड ओके बायर स्टेट को देगी। ओके, तो नाइन थाउजेंड ये डेस्टिनेशन स्टेट को देगी देगी। ये समझ में आया क्या? तो सिर्फ स्टॉक ट्रांसफर का आईजीएसटी नहीं, कोई भी आईजीएसटी लगता है तो उसका पैसा डेस्टिनेशन स्टेट को मिलता है, बायर स्टेट को मिलता है, जो आप प्लेस ऑफ सप्लाई कहते हो। तो ऐसे सिचुएशन में अब देखो कैसे मैच हो गई चीजें, अगर आपको समझ में आती है तो ओके, अगर आपको कॉस्टिंग प्रिंसिपल समझ में आते हैं तो कैसे मैच हो गई और आईटीसी का फ्लो कैसे कंटिन्यू रहा। ओके, ध्यान से देखना।
भाई साहब ब्रांच वन को क्रेडिट मिले, क्या क्रेडिट मिले? सीजीएसटी और एसजीएसटी। ओके, सीजीएसटी और एसजीएसटी, बस स्टॉक ट्रांसफर जीएसटी में लाया गया। तो ब्रांच वन का आउटपुट टैक्स क्या हुआ? आईजीएसटी। आईजीएसटी का टैक्स इनवॉइस बना, आईजीएसटी का टैक्स इनवॉइस का ओके, यहाँ ब्रांच वन को ओके यहाँ टैक्स इनवॉइस बनाना पड़ेगा, आईजीएसटी लगेगा, उसका आउटपुट टैक्स एटीन थाउजेंड। तो अब अगर मैं ब्रांच वन का नेट जीएसटी पेएबल निकालूं, सुनना, ब्रांच वन का नेट जीएसटी पेएबल निकालूं तो आईजीएसटी पेएबल एटीन थाउजेंड, ये जो IGST payable on stock transfer eighteen thousand minus, क्या आईजीएसटी के पेमेंट के लिए मैं सीजीएसटी के क्रेडिट ले सकता हूं? यस ले सकता हूं। एसजीएसटी के क्रेडिट ले सकता हूं? ले सकता हूं। मैंने इसके क्रेडिट ले लिए तो आपका नेट जीएसटी पेएबल नील हो गया। अगर आपको अकाउंटिंग की चीजें समझती है ओके, तो इन शॉर्ट गवर्नमेंट ने क्या किया? गवर्नमेंट ने किया, देख तूने अठारह का क्रेडिट लिया, स्टॉक ट्रांसफर जा रहा है तो अठारह पे कर दे, मतलब तुम्हारा ओके क्रेडिट यहाँ पे टैक्स पेएबल नील कर दिया, क्रेडिट को बैलेंस कर लिया। एक दूसरे वर्ड में कहूं तो क्रेडिट को बैलेंस कर दिया कि भाई या तेरा गुड्स यहां नहीं है ना, आगे जा रहा है ना, तो यहाँ के क्रेडिट तू खत्म कर, खत्म कर मतलब तेरा आउटपुट अठारह हजार निकाल, ओके आईजीएसटी लगा दिया अठारह हजार, और तेरा क्रेडिट जो है लिया हुआ क्रेडिट ये स्टॉक पे, आपका स्टॉक पे जीएसटी पे खत्म कर दिया उन्होंने, यानी आपका ओके एटीन थाउजेंड स्टॉक पे जीएसटी लगा दिया, आपके क्रेडिट को खत्म कर दिया। और फिर ओके ये बिल गया ब्रांच टू के पास, सुनना, ये बिल गया ब्रांच टू के पास क्योंकि टैक्स इनवॉइस बना। अब ब्रांच टू इसके ऊपर अठारह हजार का जो आईजीएसटी लगाया है, क्या उसका क्रेडिट ले सकती है? तो यस, उसका क्रेडिट ले सकती है। अब, अब ये ब्रांच टू जब आगे सेल करेगी, समझ लो वो माल आगे एक लाख पचास हजार में बेचा गया, एक लाख पचास हजार में बेचा गया, तो वो सिचुएशन में ओके अब देखो क्या होगा, तुम्हारे आउटपुट में आई सीजीएसटी है, तुम्हारे आउटपुट में एसजीएसटी है फॉर ब्रांच टू, उसके इनपुट में उसके ही ब्रांच से आईजीएसटी लग के आया एटीन थाउजेंड, ओके तो ऐसे केस में उसको क्रेडिट भी मिलेगा एटीन थाउजेंड के। तो हमारा स्टेटमेंट कैसे बनेगा? Net GST payable, okay IGST CGST SGST, tax on outward supply thirteen thousand fifteen hundred, thirteen thousand fifteen hundred, less ITC, ITC मेरे पास अठारह हजार है, क्या मैं आईजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी में ले सकता हूं? यस। आईजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी में ले सकता हूं? हाँ। आईजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी में ले सकता हूं? गुजरात कहती है ले ले, आईजीएसटी का ले ले। क्यों? क्योंकि मुझे, मुझे सेंट्रल ने पहले ही आईजीएसटी का पैसा दे, दिया हुआ है, इसलिए तू अभी क्रेडिट ले ले, यानी तेरे आउटवर्ड में क्रेडिट ले ले। तो आपका आईटीसी का फ्लो उन्होंने कंटिन्यू रखा, ओके, इससे डबल टैक्सेशन ना हो, ओके, और स्टॉक ट्रांसफर में आपके कैस्केडिंग इफेक्ट ना हो, ओके, तो यहां तुम्हारे क्रेडिट खत्म किए टैक्स लगाकर, टैक्स लगा के क्रेडिट खत्म किए, गुड्स को आगे बढ़ाया, क्रेडिट को आगे बढ़ाया, और वो स्टेट में क्रेडिट दे दिया आईजीएसटी के फॉर्म में, ओके, जो स्टेट में आप एक्चुअल सप्लाई करोगे, सो दैट उसके आउटपुट टैक्स से आप क्रेडिट ले पाओगे। ओके भाई साहब, ओके निकालना होगा तो स्क्रीनशॉट निकाल लेना, पर समझ में आया होगा तो कहिए हाँ, ब्रॉड सेंस में समझो, अब एक एक चीज में डिटेल में मत जाओ। ये मिडास टच था कि उन्होंने स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी क्यों लगाया, जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे। एग्जाम के लिए हो सकता है आपको ये इस पे क्वेश्चन ना पूछे कि वाई पैरा टू इज इंट्रोड्यूस, ये पूछने वाले भी नहीं है, वो तो पैरा टू के इंप्लीकेशन पूछेंगे।
ओके, पैरा टू के इम्प्लीकेशन पूछेंगे वो, ये क्यों डेप्थ नहीं पूछेंगे आपको। एग्जाम ओरिएंटेड मतलब सरफेस लेवल, <laughs> कि क्या पूछने वाले एग्जाम में क्या लिखना है। ओके, और यहाँ डेप्थ में जाना है। यहाँ पे कॉर्पोरेट लेवल पे तो ठीक है, पर गवर्नमेंट करती क्या थी, गवर्नमेंट के पास ऑप्शन क्या था? भाई साहब स्टॉक ट्रांसफर पे अगर हम जीएसटी नहीं लगाते तो चेन ब्रेक हो जाती ना, फिर गवर्नमेंट करेगी भी क्या? एक तरफ तुम बोलते हो कि तुम्हें क्रेडिट चाहिए, गवर्नमेंट वो स्टेट के इधर एडजस्ट नहीं कर पाएगा क्योंकि ड्यूअल मॉडल में जीएसटी है। तो ये गवर्नमेंट सभी कॉर्पोरेट लेवल को समझाया गया, ओके, सभी कॉर्पोरेट लेवल को ये समझाया गया कि भाई फिर हम क्रेडिट कैसे देंगे आपको। मानते हैं कि स्टॉक ट्रांसफर पे आपका आईजीएसटी ब्लॉक होगा, कुछ पीरियड के लिए आपका वर्किंग कैपिटल ब्लॉक होगा, ब्रांच टू में आपको क्रेडिट बाद में मिल जाएंगे, आपको क्रेडिट मिल जाते हैं ब्रांच टू में। ओके, लेकिन भाई साहब ओके ये तकलीफ तो होगी। आई होप आपको समझा होगा। तो ये था concept why this stock transfer concept is introduce, ये क्यों इंट्रोड्यूस किया गया। ओके, इस पे हमने देखा। एक कॉन्सेप्ट पे आ जाओ यहाँ पे। अब वो क्या कहते हैं, एक उसके नीचे टाइटल दिखेगा आपको, give by employer to employ, give by employer to employ. ये पैरा पे आता हूँ, पर पहले आप मेन जो पैरा टू जहां से चालू होता है वहां चलो, पैरा टू जहां चालू होता है वहां चलो। हम्म, पैरा टू जहां चालू होता है वहां चलो। हमने देख लिया रिलेटेड पर्सन, डिस्टिंक्ट पर्सन, ये कॉन्सेप्ट को हमने देख लिया। अब नीचे एक प्रोविजो दी गई है और ये प्रोविजो क्या कहती है, इंपॉर्टेंट प्रोविजो। नीचे एक प्रोविजो दिया है और ये प्रोविजो क्या कहती है देखो, यहाँ पे ये प्रोविजो कहती है provided that gift not exceeding rupees fifty thousand, gift not exceeding rupees fifty thousand in a value, पहले तो गिफ्ट को बादल करो, okay, fifty thousand in a value in a financial year, in a financial year underline करना, by employer to employee shall not be treated as a supply of goods or service, shall not be treated supply of goods or service, यानी गिफ्ट अप टू फिफ्टी थाउजेंड। अब सुनो, employer and employee, employer and employee, ये कॉन्सेप्ट मैं आपको ध्यान से सुनना दो पार्ट में पढ़ाने वाला हूं। एक अभी प्रोविजो में, proviso to para two of schedule one, और दूसरा मैं पढ़ाऊंगा यहाँ पे पैरा वन ऑफ शेड्यूल थ्री।
पैरा वन ऑफ शेड्यूल थ्री। इसलिए अभी जो मैं पार्ट बना पढ़ाऊंगा वो आधा ही डिस्कशन होगा, उसमें कुछ आपके डाउट्स वैसे ही पड़े रहेंगे। क्यों? क्योंकि जब तक मैं ये नहीं पढ़ाता हूँ ओके शेड्यूल थ्री, तब तक वो डाउट्स क्लियर नहीं होंगे। इसलिए ये डिस्कशन में अगर आपके कुछ डाउट्स रह गए तो सिर्फ लिख के रख देना, जब शेड्यूल थ्री लोगा तो पूरे हिस्ट्री के साथ वो आपको पढ़ाऊंगा। डन। तो अब ये क्या कहता है, बहुत ही सिंपल भाषा में समझे तो अगर आप अपने एम्प्लॉय को इन अ फाइनेंशियल ईयर पूरे साल भर में पचास हजार तक फ्री गिफ्ट देते हो अपने एम्प्लॉय को, कौन किसको दे रहा है? एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को, एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को पचास हजार तक पूरे साल भर में फ्री गिफ्ट दिए तो वो सप्लाई नहीं मानेंगे। सर कहना क्या चाहते हो भाई साहब? अगर रिलेटेड की डेफिनेशन में ये वाला पार्ट आपको याद होगा तो ये वाला पार्ट ये कहता है कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय रिलेटेड माने जाते हैं। इसके वजह से ये हो गया कि अगर आपने अपने एम्प्लॉय को इत्तू सा भी गुड्स फ्री दिया या इत्तू सी भी सर्विस फ्री दी, अगर आपने अपने एम्प्लॉय को इत्तू सा भी गुड्स या सर्विस फ्री दी तो उसके ऊपर जीएसटी आ जाएगा, even the without consideration. Assume that कि हम थ्रेशोल्ड के ऊपर हो, अब बार बार थ्रेशोल्ड मत लाना। अज्यूम दैट कि सप्लाई थ्रेशोल्ड के ऊपर है, थ्रेशोल्ड के ऊपर उसने, थ्रेशोल्ड मतलब बीस लाख के ऊपर रजिस्ट्रेशन ले लिया है, वो टीपी बन गया है, टीपी बन गया है। उसके बाद इत्तू सी भी गुड्स और सर्विस एम्प्लॉय को दिया तो रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन में आ जाता है और जीएसटी आता है। इससे इंडस्ट्री का ये कहना था कि भाई साहब एम्प्लॉय को गिफ्ट देने पड़ते हैं, दिवाली आती है, प्रमोशन गिफ्ट देने पड़ते हैं, मोटिवेशन बढ़ाना पड़ता है, आप इत्तू से भी गिफ्ट को जीएसटी लगा दोगे। पहली साहब, पहली बात तो गवर्नमेंट सुन लो, एम्प्लॉय को जब गिफ्ट देते हैं आप जीएसटी हम पे तो लगा दोगे, हम बर्डन भी पास ऑन नहीं कर सकते उनके ऊपर। क्या कहेंगे गिफ्ट देते वक्त, ए एम्प्लॉय ये रहा गिफ्ट, ये रही कार, ये रहा ओके छोटा सा मोबाइल, ओके पर जीएसटी देना पड़ेगा, बर्डन पास ऑन, ये कैसे हो पाएगा सर? ओके ऐसा मत करो, इंडस्ट्रियल प्रैक्टिस के पब्लिक इंटरेस्ट में नहीं है ये। तो गवर्नमेंट ने कहा ठीक है, एक प्रोविजो लाते हैं, चलो स्पेशली एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के बीच में हम पूरे साल भर में पचास हजार तक का गिफ्ट अलाउ करते हैं विदाउट सप्लाई, जिस पे जीएसटी नहीं लगाएंगे, पर इन अ फाइनेंशियल ईयर आप टोटल मिला के पचास हजार से ज्यादा गिफ्ट नहीं दे पाओगे। ओके, तो यहाँ पे gift not exceeding fifty thousand in a value in a financial year by employer to employee shall be treated, shall not be treated as supply of goods और सर्विस। तो पचास हजार तक आप अपने एम्प्लॉय को कैटरिंग फ्री दे सकते हो, अपने बहुत सी सॉफ्टवेयर कंपनी देती है कैटरिंग फ्री देती है, कैब से सर्विस फ्री देती है, गिफ्ट देती है, तो कोई भी गुड्स और सर्विस पचास हजार तक के वैल्यू तक के दे सकते हो। फिर एक सवाल खड़ा हो जाता है, सर फिफ्टी थाउजेंड के वैल्यू तक तो गिफ्ट फ्री दिया जा रहा है, तो अगर इससे ज्यादा अमाउंट होगी तो सुनना ध्यान से सर, इससे ज़्यादा अमाउंट होगी तो, जैसा पूरे साल भर में पर एम्प्लॉय 70,000 होगी तो, तो अगर किसी भी एम्प्लॉय की अमाउंट 50,000 के ऊपर चले गई गिफ्ट की, तो वो सिचुएशन में टोटल वैल्यू ऑफ गिफ्ट पे जीएसटी आएगा। वो सिचुएशन में टोटल वैल्यू ऑफ गिफ्ट पे जीएसटी आएगा, फिर आप बर्डन पास ऑन करो या ना करो। ओके, तो पर एम्प्लॉय 50,000 लिख देना, पर एम्प्लॉय 50,000 इन अ फाइनेंशियल ईयर। तो अब नीचे आते हैं, इसके ऊपर स्पेशल डिस्कशन मैंने किया हुआ है। हाँ, ये देखो, gift by employ, Proviso to para 2 of Schedule 1, employee gift. The proviso state that gift of value up to rupees 50,000 in a financial year given by employer to an employee are not considered. Okay, hmm, up to rupees 50,000 employer ने employee को दिया, are not considered as a supply of goods or services under GST. Treatment of gift above 50,000 in value, gift exceeding 50,000 in value, even if without consideration, are considered as a supply subject to GST when given in the course or furtherance of business, and entire value is taxable. ये बहुत important word है, and entire value is taxable. अगर 50,000 के ऊपर जाता है, लेट्स अज्यूम 70,000 जाता है, तो टोटल 70,000 पे जीएसटी लगा दिया जाएगा। Okay, I hope you understood, ये आपका पॉइंट समझ में आया होगा। यस और नो बताओ प्लीज। तो इस तरह से हमने यहाँ पे शेड्यूल 2 कंप्लीट किया, सॉरी पैरा 2 कंप्लीट किया। डन। चलिए आते हैं पैरा 3 पे। पैरा 3 पे आ जाओ। Supply of goods, underline supply of goods. A, supply of goods by principal to his agent, underline principal to his agent without consideration where agent undertake to supply such goods on the behalf of principal is considered as a supply. मतलब अगर प्रिंसिपल अपने एजेंट को सप्लाई कर रहा है और फ्री कर रहा है, विदाउट कंसिडरेशन कर रहा है, where agent undertake to supply such goods, ये इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट करना। Okay, where where agent undertake to supply such goods on the behalf of principal is considered as a supply. ठीक है, मतलब एक सिंपल वर्ड में अगर हम देखें जहां तक है कि अगर आप कोई गुड्स प्रिंसिपल है और आप कंसाइनमेंट एजेंट के थ्रू सेल कर रहे हो, मतलब आप प्रिंसिपल हो, आपका गुड्स है और आपने कंसाइनमेंट एजेंट लगाया हुआ है।
कंसाइनमेंट एजेंट लगा हुआ है और उसको आप, अब आपका कंसाइनमेंट एजेंट है तो उसको आप स्टॉक ट्रांसफ़र कर रहे हो, ओके, स्टॉक ट्रांसफ़र कर रहे हो, ठीक है। तो और वो आगे सेल कर रहा है कस्टमर को, वो आगे सेल कर रहा है कस्टमर को on the behalf of principal. Important है, प्रिंसिपल के बिहाफ पे वो एजेंट सेल कर रहा है कस्टमर को। तो ऐसे केस में ये जो प्रिंसिपल ने एजेंट को सप्लाई किया, ओके, ये जो सप्लाई हुआ स्टॉक ट्रांसफर का, supply by P to A, principal to agent जो सप्लाई हुआ, ओके, ये स्टॉक ट्रांसफर विदाउट कंसिडरेशन हुआ, माल तो आगे बेचा गया पर ये स्टॉक ट्रांसफर विदाउट कंसिडरेशन हुआ, इसे सप्लाई माना जाएगा और इस पर भी, ये स्टॉक ट्रांसफर पे भी जीएसटी आएगा, ये स्टॉक ट्रांसफर पे भी जीएसटी आएगा। तो ये पैरा थ्री में वो कहते हैं between principal and agent. India में जब भी कोई प्रिंसिपल अपने एजेंट को स्टॉक ट्रांसफर कर रहा है जो फर्दर सप्लाई कर रहा है on the behalf of principal, तो ये स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी आएगा और ये जो आगे सेल है इस पर भी जीएसटी आएगा और नो डाउट इसका क्रेडिट आगे मिल जाएगा पर इस पर भी जीएसटी आएगा। डन। तो ये था यहाँ पे ओके, ये पैरे का मतलब, क्लॉज ए का मतलब। क्लॉज बी का मतलब क्या कहते हैं वो देखो, supply of goods by an agent to his principal. अब एजेंट प्रिंसिपल को सप्लाई कर रहा है without consideration, where agent undertake to receive such goods on the behalf of principal is considered as a supply. Okay, is considered as supply. पहले केस जो पहला क्लॉज ए है वो जनरली, ओके, ये जो क्लॉज है लिखना हो तो लिख देना, इसमें सेलिंग एजेंट कवर होते हैं जो हमारे बिहाफ पे सेल कर रहे हैं, सप्लाई कर रहे हैं, तो इसमें सेलिंग एजेंट कवर होते हैं जो हमारे बिहाफ पे सप्लाई कर रहे हैं। ओके, नेक्स्ट इसमें बी में ओके, ये बाइंग एजेंट होते हैं, ये बाइंग एजेंट जो हमारे बिहाफ पे रिसीव कर रहे हैं, गुड्स खरीद रहे हैं, बाइंग एजेंट होते हैं। ओके, जैसे ये बाइंग एजेंट बहुत सी बार क्या, पर ये buying agent on the behalf of principal act कर रहे हैं, on the behalf of principal act कर रहे हैं, मतलब समझ लो। ओके, एग्जांपल लेते हैं लिज्जत पापड़। ओके, एग्जांपल लेते हैं लिज्जत पापड़, तो आपको इमीडिएटली समझ में आएगा। अब लिज्जत पापड़ जो है, ओके, ये पापड़ खरीदते हैं बहुत सारी होम लेडी जो रहती है इनसे, जो घर पे पापड़ बनाती है, ओके, जो घर पे पापड़ बना रही है और इनसे ओके यहाँ पे पापड़ खरीदते हैं, पर वो ऐसे छोटे छोटे जो होम होम मेकर लेडी होती है जो पापड़ बनाती है उनसे कोऑर्डिनेट नहीं करते, बीच में एक एजेंट अपॉइंट करते हैं और ये एजेंट को कहते हैं कि तू मेरे बिहाफ पे सबसे बाय कर ले। ओके भाई, हमको इतने लोगों को हैंडल करना मुश्किल जाता है, तू मेरे बिहाफ पे, ओके, तो बाइंग एजेंट अपॉइंट करते हैं।
ओके, तो बाइंग एजेंट जब अपॉइंट करता है तो ये बाइंग, ध्यान से सुनना, ये बाइंग एजेंट जो अपॉइंट करेगा तो ओके ये एजेंट सबसे गुड्स खरीद लेता है और ये जो गुड्स खरीदता है, यहाँ पे ध्यान सुनना, ये जो गुड्स खरीद रहा है on the behalf of principal, okay on the behalf of principal, और बाद में ये गुड्स जो है ओके लिज्जत पापड़ को सप्लाई करता है। तो जो एजेंट प्रिंसिपल को सप्लाई कर रहा है, जो एजेंट प्रिंसिपल को सप्लाई कर रहा है, एजेंट टू प्रिंसिपल, जहां ओके एजेंट ने प्रिंसिपल के बिहाफ पे खरीदा, तो ये जो सप्लाई है okay agent to principal, I repeat agent to principal, ये जो सप्लाई है ओके ये सप्लाई माना जाएगा ओके और इस पर भी जीएसटी लगेगा, ये सप्लाई माना जाएगा और इस पर भी जीएसटी लगेगा। आई होप आपको ये प्रिंसिपल समझ में आया होगा। डेप्थ में जाऊंगा, डिटेल में जाऊंगा, आपके सारे सवाल मैं एंटरटेन करूंगा। पहले कॉन्सेप्ट को समझ लो, वो जीएसटी किस पे लाना चाहते हैं, वो जीएसटी लाना चाहते हैं, सुनो, वो जीएसटी लाना चाहते हैं यहाँ पे अगर प्रिंसिपल ने एजेंट को सप्लाई किया बेचने के लिए, स्टॉक ट्रांसफर किया, तो जो प्रिंसिपल ने एजेंट को स्टॉक ट्रांसफर किया उसके ऊपर जीएसटी आएगा। फिर एजेंट सेम स्टेट का हो, अलग स्टेट का हो, उससे कोई लेना देना नहीं, एजेंट है बस। और जो आगे फर्दर सप्लाई कर रहा है, जो आगे फर्दर सप्लाई कर रहा है, यहां पे ध्यान सुनना, फर्दर सप्लाई कर रहा है यहां पे on the behalf of principal, तो ऐसे सिचुएशन में ये स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी लाया जाएगा। Clause B buying agent, buying agent मतलब अगर कोई एजेंट यहाँ पे प्रिंसिपल के बिहाफ पे गुड्स खरीद रहा है, सुनना, प्रिंसिपल के बिहाफ पे गुड्स रिसीव कर रहा है और वो यहाँ पे प्रिंसिपल के बिहाफ पे खरीद कर यहाँ पे प्रिंसिपल को सप्लाई कर रहा है, तो ये जो एजेंट टू प्रिंसिपल है ये भी सप्लाई माना जाएगा और इस पर भी जीएसटी लाया जाएगा। लेकिन बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में हो गए, बहुत सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में हो गए, तो चलिए उस क्वेश्चंस, उन सवालों को मैं यहाँ पे और डिटेल में लेता हूँ। ओके, आगे एक क्लैरिफिकेशन आया, हाँ कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन देख लेते हैं। Principal means a person on whose behalf an agent agent carries on business of supply of receipt of goods और सर्विसेज और बोथ। दूसरा, यहाँ पे एजेंट, एजेंट मतलब फैक्टर, ब्रोकर, कमीशन एजेंट, अड़तिया, डेल क्रेडिटरी एजेंट, ऑक्शनियर या मर्केंटाइल एजेंट या whatever the name called, who carries on the business of supply और receipt of goods और सर्विसेज और both on the behalf of another. Important note, only supply of goods and not supply of services covered here, ख्याल रखना। ओके, प्रिंसिपल और एजेंट तो हमने देखा ये डेफिनेशन ठीक है, इतनी कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, वर्ड है एजेंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट, जिसमें ऑक्शनियर भी आ सकता है, डेल क्रेडिटरी एजेंट भी आ सकता है, अड़तिया भी आ सकता है, कमीशन एजेंट भी आ सकता है। पर ये जो आप पैरा थ्री पढ़ रहे हो, ओके, पैरा थ्री गुड्स के एजेंट को अप्लीकेबल है, सर्विस के एजेंट को नहीं। सर इसका इंपैक्ट क्या है? अरे मैंने तो अभी सिर्फ चालू किया है, ट्रेलर है, पिक्चर तो बाकी है। ध्यान से सुनो, ये जो पैरा थ्री है वो सिर्फ गुड्स के एजेंट को अप्लीकेबल है, सर्विस के एजेंट को नहीं। The supply of service between principal and agent and vice versa would require consideration to be present so as to consider as a supply and liable to GST. इसके बारे में बात करेंगे। ओके, तो अब देखो ये जो है यहाँ पे हमने प्रिंसिपल और एजेंट इसकी बात की। नेक्स्ट डेटा कलेक्ट कर लेते, डेटा कलेक्ट करते, फिर मैं अरेंज करता हूँ। ओके, पहले सारी चीजें जो नॉन लीनियर है अलग अलग जगह है उसको कलेक्ट करते, फिर लीनियर में लाते हैं उसको, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आगे क्या कहते हैं, एक सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन है जो मैं जरूर लेना चाहूंगा। In order to fall under this para, अगर पैरा थ्री आपको लगाना है, हिंदी में लिखना है तो लिखो, अगर पैरा थ्री लगाना है, अगर पैरा थ्री लगाना है, अगर पैरा थ्री लगाना है, in order to fall under the para, deciding factor is whether invoice for further supply of goods on the behalf of principal is being issued by agent in whose name. अब पिक्चर में आ जाता है कि एजेंट जो इनवॉइस बना रहा है, प्रिंसिपल जो इनवॉइस बना रहा है, ये बन कैसे रहे हैं, किसके नाम पे बन रहे हैं ये इनवॉइस। पहला, if goods are supplied by supplied on the behalf of principal by agent, मतलब पहला जो सेलिंग एजेंट है, if invoice issued by agent in his own name, agent ने अगर खुद का इनवॉइस लगाया तो पैरा थ्री अप्लाई हो जाएगा। If invoice issued by agent in the name of principal तो para three is not applicable. Sir ये है क्या, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। Invoice, principal, agent, stock transfer, GST, इसका जीएसटी, उसका जीएसटी। भाई साहब अगर आपको ये समझना है ओके, तो हम देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट सेशन में डिटेल में। पर पर मैं अभी इस एरिया में आपको कहूँगा एक बार पढ़ के आना, एक बार पढ़ के आओगे तो बहुत अच्छे से समझेगा। सिर्फ पढ़ के आओ, समझा नहीं समझा फिर से पढ़ के आओ, ये और इसके बाद का डेल क्रेडिट एजेंट, तो बस इतना पढ़ के आओ, फिर आगे आगे देखो होता है क्या, हम डिटेल में देखेंगे। तो चलिए यहाँ पे चलो दोस्तों, ये जो आ, सेशन है आज का सेशन यहीं रोकते हैं और नेक्स्ट सेशन की शुरुआत हम बहुत अच्छे से करेंगे, ठीक है, डन। चलो तो आज यहीं रुकते हैं, पर कल का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर क्या आपको प्रिंसिपल और एजेंट का जीएसटी इंप्लीकेशन समझना है, क्या आपको उनकी इनवॉइस की मैकेनिज्म समझना है, क्या आपको उनकी जीएसटी लाइबिलिटी समझना है, तो मिलते हैं कल शार्प हमारे टाइम पे। Thank you so much. <laughs>